Hello and welcome back once again. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज ये geometry का फाइनल वीडियो है जिसमें कि हम सर्कल्स के ऊपर tangents डिस्कस करेंगे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि सर्कल्स जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी। ज्यादातर देखा गया सर्कल्स के सवाल आते हैं और वो भी टेंजेंट से रिलेटेड भी कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिले हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट आपका यहां पर SSC CGL and CHSL का प्रिपरेशन कराया जा रहा है। हमारा कमिटमेंट ये था कि हम इकतीस मार्च तक आपके सिलेबस को कंप्लीट कराएंगे, तो ये अब लास्ट वीक है। मंडे टू फ्राइडे हमारी क्लास चलती थी, फ्राइडे जो है एक अप्रैल पड़ रहा है, तो एक दिन एक्स्ट्रा यानी कि एक अप्रैल को आपका जो है सिलेबस पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो पूरा का पूरा कोर्स है अपने अंतिम चरण पर है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से यहाँ पर पूरे वीडियोस को देखिए, टाइम भी आपके पास अच्छा खासा है SSC CHSL के लिए। cgl के लिए आपके पास ज्यादा समय बचा नहीं है, ठीक है, अप्रैल में ही आपका एग्जाम है, लेकिन एक महीने से ज्यादा समय, लगभग दो महीने का समय आपके पास है SSC CHSL एग्जाम के लिए। तो अच्छा खासा टाइम है आपको सेल्फ स्टडी और रिवीजन के लिए, तो खूब अच्छे से आप प्रिपरेशन करिए SSC CHSL के लिए। cgl के लिए आपको प्रैक्टिस ज्यादा करना होगा अभी से ही, बहुत कम समय बचा हुआ है तो और ज्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत है। लेकिन CHSL के लिए दो महीना है तो काफी समय है आपको सेल्फ स्टडीज और प्रिपरेशन करने के लिए। अप्रैल में भी हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, कुछ प्रैक्टिस सेशंस भी आपके साथ हम डिस्कस करेंगे जिसमें हम प्रैक्टिस भी कराएंगे भरपूर मात्रा पे। चलिए अब इन्हीं कुछ बातों के साथ मैं आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करता हूं जिसमें हम डिस्कस करेंगे टेंजेंट, ठीक है। तो हेडिंग आप लोग डाल सकते हैं अपने नोटबुक पर, सर्कल्स, जिसमें हम टेंजेंट डिस्कस करेंगे, वृत्त यानी कि स्पर्श रेखा। स्पर्श रेखा क्या है इसके बारे में मैंने पहले भी आपको बताया है पार्ट वन में सर्कल्स का। अब थोड़ा सा और डिटेल में इसके प्रॉपर्टीज के बारे में भी इसमें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले टेंजेंट होता क्या है। टेंजेंट यानी कि स्पर्श रेखा का मतलब ये ऐसी लाइन होती है जो सर्कल को एकमात्र बिंदु पर टच करे यानी स्पर्श करे। तो अगर एक ही बिंदु पर टच किया तो इसको हम क्या कहते हैं, टेंजेंट कहते हैं। यानी ये जो एक्स वाई है, ये एक्स वाई क्या हुआ, इस वृत्त जिसका केंद्र ओ है उसके लिए एक टेंजेंट हो गया, स्पर्श रेखा हो गया। अगर ये स्पर्श रेखा है जहां पर जाके ये टच करता है, इसी पॉइंट को हम कहते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है। एक पॉइंट जो आपको पहले भी मैंने बताया है, एक बार रिपीट करूंगा कि ओटी जो होता है हमेशा एक्स वाई के परपेंडिकुलर होगा। ओटी क्या है भाई, ओटी जो है इस सर्कल का त्रिज्या है। ओटी क्या है, इस सर्कल का त्रिज्या है, ठीक है, ये त्रिज्या है। और साथ में यदि हम बात करें ये क्या है, स्पर्श रेखा एक्स वाई, तो रेडियस जो होता है हमेशा एक्स वाई यानी कि टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है at the point of contact. तो जहां पर स्पर्श रेखा वृत्त को टच करती है, स्पर्श करती है, उस बिंदु पर रेडियस अगर बना दिया जाए तो रेडियस जो होता है परपेंडिकुलर होता है आपके टेंजेंट की। ये बात हमने पहले भी देखा है। चलिए इससे थोड़ा सा अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है tangent secant theorem.
Tangent secant theorem. Tangent का मतलब क्या है? टेंजेंट का मतलब स्पर्श रेखा, सीकेंट का मतलब छेदक रेखा। इन दोनों के ऊपर जो प्रमेय है उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। अगर इस डायग्राम को आप गौर से देखें तो इस डायग्राम में आपको दो चीजें दिखाई दे रही होंगी। एक ये पीटी, पी से यहां पर आपने टी को जोड़ा और बढ़ाया, मतलब पीटी क्या है तो स्पर्श रेखा है, टेंजेंट है। वहीं अगर हम पीएबी की बात करें तो पीए एक तरीके से छेदक रेखा है, यानी सीकेंट है। तो यदि यहां से हम tangent secant theorem लगाएं तो ये पीटी टेंजेंट है, पीएबी सीकेंट है, तो पीटी का जो स्क्वायर होता है पीए इंटू पीबी होता है, पीटी का जो स्क्वायर होता है पीए इंटू पीबी होता है। इसका प्रूफ कैसे आया? तो सिमिलैरिटी से आया, और दूसरी बात सेगमेंट थ्योरम से आया। सेगमेंट थ्योरम के बारे में हमने पहले चर्चा किया। तो देखिए, अगर एटी एक कॉर्ड है और पीटी एक टेंजेंट है, एटी ने यहां पर पीटी टेंजेंट के साथ थीटा बनाया तो ऑल्टरनेट सेगमेंट में दूसरे तरफ एक एंगल यहां पर आपको थीटा दिखाई दे रहा होगा। ये क्या है? Alternate segment theorem. अब ये एक छोटा ट्रायंगल है और एक मोटा ट्रायंगल है, इन दोनों ट्रायंगल में एक थीटा थीटा जो अनकॉमन एंगल्स थे वो इक्वल हो गए, पी तो कॉमन था, तो यहां से क्योंकि दो एंगल सेम हो गए, थीटा थीटा जो कि छोटे ट्रायंगल में भी है बड़े ट्रायंगल में भी है, साथ में एंगल पी दोनों में कॉमन है, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। आप सिमिलैरिटी के तहत यहाँ पे P T by P B is equal to P A by P T लगा सकते हैं इन दोनों ट्रायंगल में। जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो पीटी स्क्वायर बराबर पीए इंटू पीबी होता है। तो सिमिलैरिटी के तहत आप इस थ्योरम को प्रूव कर सकते हैं। बात समझ में आ गई tangent secant theorem क्या होता है? चलिए, ये सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अब इसके तहत कुछ क्वेश्चंस हम देख लेते हैं, फिर आगे जैसे जैसे क्वेश्चंस आएंगे वैसे वैसे मैं आपको बाकी थ्योरम्स बताते जाऊंगा। तो चलिए, पहला सवाल यहां दिया हुआ है, from a point P outside the circle, P A B is a secant, P T is a tangent to the circle, A B T are the points on the circle, P T is equal to five, P A is equal to four, A B is equal to x, what is the value of x? तो सिंपल है भाई, जब डायग्राम नहीं दिया तो पहले डायग्राम बनाना पड़ जाता है। तो यहां से पीटी इस तरीके से हम बना लेते हैं, एक टेंजेंट है तो सर्कल को एक ही बिंदु पर इस तरीके से टच करेगा, लेकिन पी ए बी जो है छेदक रेखा है, तो ये अगर पॉइंट पी है, पीटी को मानना पड़ेगा टेंजेंट, पी ए बी जो है ये सीकेंट हो जाएगा, बराबर। पीए की जो लंबाई है, पीए की लंबाई यहां से यहां तक है, पीए की लंबाई यहां से यहां तक है, तो पीए की लंबाई कितनी हो जाएगी, चार सेंटीमीटर हो जाएगी। एबी की लंबाई जो है ये एक्स है, तो यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है ये एक्स हो जाएगी। पीटी की जो लंबाई है भाई, यहाँ पीटी कहाँ है तो पांच, यहां पर ये पी से लेकर टी तक की जो लंबाई है ये पांच है, ये आपको समझ में आ गया होगा यहां तक डायग्राम देखकर। अब देखिए, डायग्राम देखते साथ आपको समझ में आना चाहिए कि यहां कुछ और काम नहीं आएगा, बस यहां पर tangent secant theorem डायरेक्टली आपको रिजल्ट दे देगा। तो पीटी स्क्वायर जो है ये पीए इंटू पीबी होता है। देखिए पिछले वीडियो में हमने एक थ्योरम और डिस्कस किया था, कॉर्ड्स जब इंटरसेक्ट करती है, तो देखिए मैंने वहां आपको बताया था कि एबी और ये सीडी अगर कॉर्ड है तो पीए इंटू पीबी बराबर पीसी इंटू पीडी होता है। आप इस चीज को थोड़ा सा समझेगा कि इस कॉर्ड को हमने बाहर खींचते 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 एक पॉइंट पर ले आया, टेंजेंट बन गया। तो ये जो कॉर्ड जो दो अलग अलग पॉइंट पर टच कर रहा था वो अब क्या हो गया, एक पॉइंट पर टच करके एक टेंजेंट बन गया। तो जो पीसी है और जो पीडी है दोनों के दोनों पीटी बन गए, पीटी स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से भी आप चीजों को कनेक्ट करके पढ़ सकते हैं। चलिए अब हम वापस आते हैं यहाँ पर tangent secant theorem में। तो ये पीटी स्क्वायर जो होता है ये होता है पीए इंटू पीबी बराबर।
तो पीटी स्क्वायर का मतलब पांच का स्क्वायर लगाओगे यहां पर, पीए का मतलब कितना, तो चार, यहां पे चार लिखना होगा। अब पीबी मतलब यहां से लेकर यहां तक की लंबाई, तो x plus चार दोनों आएगा यहां पर, पीबी का मतलब x plus चार, तो ये पच्चीस है, x plus चार बराबर कितना, पच्चीस बटे चार, ठीक है। इसको सिक्स पॉइंट टू फाइव हम लिख सकते हैं, छह से कट, मतलब चार से काटने पर सिक्स पॉइंट टू फाइव आएगा, मतलब x हो गया छह दशमलव दो पांच माइनस का चार होगा, ये दूसरे तरफ जाएगा तो दो दशमलव दो पांच इसका वैल्यू हो जाएगा, टू पॉइंट टू फाइव इसका वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर है बातें, पहला सवाल क्लियर है, tangent secant theorem के ऊपर प्रश्न आ गया तो बनना चाहिए आपसे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ए बी डायमीटर है किसी सर्कल का with centre O, C B tangent है सर्कल पर at B, A C intersects the circle at G, if the radius of the circle is six and A G is equal to eight centimetre then what is the length of B C. तो इस सवाल में पहले डायग्राम नहीं दिया है तो डायग्राम बनाना अनिवार्य हो जाएगा। तो यहां पर हम पहले क्या करेंगे, ये सेंटर ओ है जिसका डायमीटर दिया हुआ है ए बी, तो ए बी इसका डायमीटर हो गया, इस तरीके से बना लेते हैं ए और बी, ठीक, यहां तक बात समझ में आ गई। ओ इसका सेंटर है तो ओ को यहां पर इस तरीके से बना देते हैं। अब देखिए बोल रहा है tangent, C B is the tangent to the circle. अब आप खुद सोचिए सी बी टेंजेंट है, बी तो यहां पर डायमीटर का एक्सट्रीम है, मतलब अगर यहां पर आप टेंजेंट बनाएंगे तो वो ओ बी के परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि अगर ए बी डायमीटर है तो ओ बी रेडियस है और रेडियस के हमेशा परपेंडिकुलर होता है आपका टेंजेंट। तो यहां पर ये जो है नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा, ये आपका टेंजेंट हो गया सी बी पर। इसके बाद बोल रहा है A C intersect the circle at G. तो देखिए अगर यहां से हम ए सी को जोड़ दें तो सर्कल को कहां पर टच कर रहा है, तो जी पॉइंट पर टच कर रहा है, ये वाला पॉइंट जी हो जाएगा। इसके बाद बोल रहा है रेडियस जो है वो छह है, मतलब देखिए अगर रेडियस छह है मतलब ओ से लेकर ए तक की लंबाई भी छह होगी और ओ से लेकर बी तक की लंबाई भी छह हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद आपको बोल रहा है ए जी की लंबाई जो है ये है आठ, तो ए से लेकर जी तक की लंबाई आठ है। आपको क्या निकालना है, what is the length of B C, तो बीसी की लंबाई आपको निकालनी है, ये है बीसी का लंबाई, ठीक है। चलिए देखिए सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे, आप चाहे तो यहां पर tangent secant theorem भी लगा सकते हैं, या फिर आप यहां पर एक चीज गौर करिएगा कि यहां से अगर मैं इसको जोड़ूं, ठीक है, अगर मैं बीजी को जोड़ दूं तो एजीबी एंगल क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा कि नहीं। देखिए भाई एबी जो है एक तरीके से एक डायमीटर है, डायमीटर जो है कहीं पर भी कोई कोण बनाता है तो नब्बे डिग्री बनाता है। राइट एंगल के अंदर राइट एंगल ट्रायंगल, तो यहां सिमिलैरिटी के तहत मैंने आपको बहुत सारी चीजें यहां पर थ्योरम्स बताई है। अब आप खुद ही सोचिए कि कैसे हम बीसी को फटाफट कैलकुलेट करें। अगर आप यहां पर देखेंगे गौर से तो ये जो है हाइपोटेन्यूज है, ये हाइपोटेन्यूज है, हाइपोटेन्यूज की लंबाई जो है वो कितना है, छह प्लस छह मतलब बारह यहां पर इसकी लंबाई है, क्योंकि ये भी ये भी छह है, ये भी छह है। अब यहां से अगर आप सोचें कि अगर ये बारह है ये आठ है तो क्या बीजी का लंबाई आप निकाल सकते हैं, बीजी की लंबाई, क्योंकि बीजी की लंबाई कुछ और नहीं होगी, बारह का स्क्वायर माइनस आठ का स्क्वायर का स्क्वायर रूट होगा। तो देखिए अगर यहाँ चार है यहाँ चार है, चार का स्क्वायर कॉमन निकाल लेते हैं तो बाहर चार आ जाएगा, यहाँ क्या बचेगा, तीन का स्क्वायर बचेगा और यहाँ दो का स्क्वायर, मतलब नौ माइनस ऑफ चार, नौ माइनस चार हो गया रूट पांच। तो ये जो बीजी है ना, ये बीजी की लंबाई समझ में आ रही है कि इसका वैल्यू जो है ये ये बीजी जो है, बीजी की लंबाई है चार रूट पांच।
चार रूट पांच। अब देखिए यहां से आप सिमिलैरिटी लगाइए या आप जैसा भी सोच सकते हैं, tan theta लगा लीजिए, वैसे भी आ जाएगा। जैसे कि अगर देखिए ये थीटा है, ठीक है, इस थीटा के तहत आप यहां पर दो ट्रायंगल देख रहे होंगे, एक में आप यहां पे लगा सकते हैं B G divided by A G. अगर मैं tan theta लगाऊं, ठीक है, आप सिमिलैरिटी लगाइए या tan theta लगाइए, बात एक ही है, क्योंकि थीटा जो है इस बीजीबी ट्रायंगल में भी है, बीजीए ट्रायंगल में और साथ में सीबीए ट्रायंगल में, दोनों में है। तो B G divided by A G हो जाएगा एक बार, tan theta का वैल्यू जो है B G divided by A G हो जाएगा, और साथ में इस बड़े ट्रायंगल में देखोगे तो B C divided by A B भी होगा, B C divided by A B भी होगा। बताइए अब इसमें आपके पास ए बी का वैल्यू है, बी जी का वैल्यू है, ए जी का वैल्यू, तो क्या बी सी नहीं निकल जाएगा? यहां पर अगर आप tan theta नहीं लगाना चाहते, सिमिलैरिटी लगाना चाहते हैं तो सिमिलैरिटी भी लगाइए, सेम रिजल्ट आएगा, कोई इसमें चेंज नहीं होगा। क्योंकि देखिए भाई ये नब्बे डिग्री माइनस थीटा है, ये थीटा है, ये नब्बे डिग्री माइनस थीटा है, मतलब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है। इसके तहत आप जानते हैं कि जो दोनों छोटे ट्रायंगल्स होते हैं, जब भी एक नब्बे डिग्री ट्रायंगल में आप नब्बे डिग्री वाले पॉइंट से एक परपेंडिकुलर बनाते हैं, दोनों छोटे छोटे ट्रायंगल आपस में सिमिलर होने के साथ साथ बड़े ट्रायंगल के साथ भी सिमिलर होते हैं। इसके तहत कुछ रिजल्ट्स हमने देखा था। अब इसको आप डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, क्योंकि बीजी का वैल्यू जो है वो है, बीजी का वैल्यू कितना है, चार रूट पांच है। एजी कहाँ है, एजी ये है, ये हो जाएगा आपका आठ, ठीक है। बीसी आपको फाइंड करना है, और एबी का वैल्यू अभी अभी देखा हमने, एबी का वैल्यू है बारह, ठीक है। तो अगर इसको चार से काट दिया जाए तो दो बार कटेगा, ये ये जो है दो, इसको छह बार काट देगा, छह दूसरी तरफ चला गया तो बीसी का वैल्यू आ जाएगा सिक्स रूट पांच, सिक्स रूट पांच। तो ए जो है इस सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए ट्रिग्नोमेट्री और geometry जो है ये कंबाइन करके बहुत बढ़िया बढ़िया सॉल्यूशन यहां पर आप बना सकते हैं किसी भी क्वेश्चन का, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्री का भी यूज आप लोग सीखेंगे इस वीडियो में, कैसे हम geometry में यूज कर सकते हैं। अब देखिए एस एक्स जो है ये एक टेंजेंट दिया हुआ है, साथ में एस एक्स की जो लंबाई है वही लंबाई आपके ओ एक्स की भी है और वही लंबाई आपके ओ आर की भी है, तो इसका यूज हम करेंगे। साथ में दिया हुआ है क्यू एक्स जो है, क्यू एक्स की लंबाई थ्री है, मतलब यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है थ्री है, इतनी लंबाई, ठीक है। तो इसको कलर चेंज कर लेते हैं ताकि समझ में आए। इसको मैं लिखता हूं ग्रीन कलर में, ये थ्री है, इतनी लंबाई, ठीक है, क्यू एक्स की लंबाई थ्री है। साथ में पी क्यू की जो लंबाई है नौ है, पी क्यू मतलब यहां से लेकर यहां तक की लंबाई जो है ये नाइन दिया हुआ है। अब बताइए भाई ओ एस का वैल्यू निकालना है, ओ एस का वैल्यू निकालना है। तो यहां पर इसको समझने के पहले थोड़ा सा हमने पिछले वीडियो में जो चीजों को सीखा था उसको भी हम यूज करेंगे, साथ में इस वीडियो में जो नया हमने सीखा है उसको भी हमें यूज करना होगा। तो पहले यहाँ एस एक्स की लंबाई जो है वो क्या है उसको फाइंड करने के लिए आपको समझना होगा tangent secant theorem लगाना जरूरी है, क्योंकि एस एक्स एक टेंजेंट है दिया हुआ है, और अगर आप देखें यहाँ पर पी क्यू एक्स जो है, पी क्यू एक्स जो है एक सीकेंट है, तो tangent secant theorem लगाएंगे तो इसके तहत एस एक्स का जो स्क्वायर होगा ये बराबर हो जाएगा Q X multiplied by Q P P P X के, ठीक है, Q X multiplied by P X के, इसके बराबर होगा। तो एस एक्स का स्क्वायर यहां से निकल जाएगा क्योंकि क्यू एक्स का वैल्यू है तीन, और पी एक्स का मतलब यहां से लेकर यहां तक, तो पी क्यू का वैल्यू नौ है और क्यू एक्स का वैल्यू तीन है, तो पूरा का पूरा वैल्यू जो है ये हो जाएगा बारह, मतलब कितना हो गया छत्तीस हो गया। अगर ये छह का स्क्वायर है, अगर ये छह का स्क्वायर है तो एस एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, एस एक्स का वैल्यू हो जाएगा सिक्स, एस एक्स का वैल्यू हो जाएगा सिक्स, ठीक है। तो यहां से एस एक्स जो है ये सिक्स हो गया, ये जो एस एक्स है इसका लंबाई छह हो गया। अगर इसका लंबाई छह है मतलब इसका लंबाई भी छह होगा और इसका लंबाई भी छह होगा। आपको जो फाइंड करना है वो है ओ एस। अब ओ एस को मैं मान लेता हूं, ठीक है, इस ओ एस को मान लेते हैं एक्स, इसको मान लेते हैं एक्स। पिछले वीडियो में हमने डिटेल में डिस्कस किया है कि जब भी दो कॉर्ड इस तरीके से मीट होती हैं, जब भी दो कॉर्ड मीट होती है तो यहां पर O S into O R बराबर P O into O Q होता है, चाहे इंटरनली मीट करे चाहे एक्सटर्नली मीट करे। तो जो चीज हमने पिछले वीडियो में सीखा है उसको अब अप्लाई करेंगे यहां पर कि अगर ये पॉइंट ओ है, इस ओ पॉइंट के about O R multiplied by O S जो होगा ये बराबर होगा O P multiplied by O Q, जिसमें से ओ आर का वैल्यू है आपके पास सिक्स, ओ एस तो हमें फाइंड करना है तो ओ एस को एज it is रख लेते हैं। ओ पी का वैल्यू बताइए, ओ पी का वैल्यू समझिएगा, यहां से P से लेकर X तक का वैल्यू पूरा बारह है, तो यहां से अगर ये छह लेंथ है, इतना लेंथ छह आया, मतलब ये जो O P का वैल्यू ये ये भी तो छह आएगा यहां से लेकर यहां तक, और अगर पूरा नौ है तो ये जो O Q है इसका वैल्यू थ्री हो जाएगा, मतलब यहां पर O P का वैल्यू है सिक्स, O Q का वैल्यू है थ्री, तो छह से छह कट जाएगा, मतलब O S का वैल्यू क्या होगा तो तीन आएगा, थ्री आएगा। D is the correct answer for this question. ठीक, तो सारी चीजें कनेक्टेड है, ऐसा नहीं कि हमने कॉर्ड्स में जो चीज सीखा वो टेंजेंट वाले क्वेश्चन में नहीं आएगा, ऐसा नहीं कि जो हमने राइट एंगल ट्रायंगल में सीखा वो हमारे कॉर्ड्स वाले क्वेश्चन में नहीं है, सारी चीजें इंटरकनेक्टेड है, geometry जो है अपने आप में इंटरकनेक्टेड है। तो सारी चीजों को एक साथ कनेक्ट करने की कोशिश करिए, क्योंकि यहां पर बहुत सारे अलग अलग थ्योरम अलग अलग सवाल में, मतलब दो तीन थ्योरम मिलाकर भी कुछ कुछ सवाल बनते हैं geometry में। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिया हुआ है a circle with radius r has a chord P Q whose length is two a. The tangent drawn at point P and Q to the circle meet at T. What is the length of T P? देखिए इस सवाल को समझने के लिए पहले थोड़ा सा हमें थ्योरम डिस्कस करना होगा। तो अगला थ्योरम देखते हैं यहां पर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है। अब देखिए सबसे पहली बात आपको ये समझना होगा कि किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से, एक वृत्त यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये एक वृत्त है जिसका केंद्र O है। तो एक्सटर्नल पॉइंट से यानी इस वृत्त के बाहर किसी भी बिंदु से, कोई बिंदु ले लीजिए आप P, इस बिंदु से आप एक वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं बना सकते हैं, P A और P B। इस बिंदु से वृत्त पर दो आप स्पर्श रेखा बना सकते हैं, पहला है P A, दूसरा है P B, ठीक है। और यहां पर आपको समझना होगा कि ये थ्योरम क्या कहता है। थ्योरम कहता है कि जितनी लंबाई P A की होगी उतनी ही लंबाई P B की होगी। तो from an external point P to a circle with centre O there can be two tangents of equal length, यानी कि P A जो होता है वो P B के बराबर होता है, P A जो होता है ये P B के बराबर होता है। इस पॉइंट का आप अच्छे से नोट डाउन जरूर करिएगा।
ठीक है। इसके तहत जैसे ही ये दोनों इक्वल हो गए, जैसे ही ये दोनों इक्वल हो जाते हैं, ठीक है, आप यहां पर इसको प्रूफ करना चाहते हैं तो प्रूफ भी हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहां से अगर आप इसको प्रूफ करना चाहें तो देखिए सबसे पहली बात तो ये नब्बे डिग्री है, ये भी नब्बे डिग्री है। राइट हाइपोटेन्यूज और साइड आर एच एस आपको मैंने बता के रखा है कॉन्ग्रुएंसी में, राइट हाइपोटेन्यूज साइड। तो अगर आप यहां पर दोनों ट्रायंगल को देखें, ओ ए पी और ओ बी पी, इन दोनों ट्रायंगल को यदि हम देखें तो ओ ए परपेंडिकुलर है, रेडियस है भाई, ओ ए रेडियस है, ए पी टेंजेंट है तो नब्बे डिग्री होगा। यहाँ पे ओ बी जो है ये परपेंडिकुलर है, पी बी टेंजेंट है तो ये भी नब्बे डिग्री होगा, ये दोनों नब्बे हो गया। साथ में ओ ए और ओ बी दोनों रेडियस है तो ये दोनों इक्वल होंगे। साथ में जो हाइपोटेन्यूज है इन दोनों का, ओ पी ओ पी दोनों के दोनों हाइपोटेन्यूज है, ऊपर वाले ट्रायंगल और नीचे वाले ट्रायंगल दोनों में कॉमन है। इसके तहत ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। और अगर ये कॉन्ग्रुएंट हो गया तो आपको समझना होगा कि जितना लंबाई पी ए का होगा उतना लंबाई पी बी का होगा। यहां तक समझ में आ गई बातें, ठीक है। तो ये दोनों ट्रायंगल जो होते हैं कॉन्ग्रुएंट होते हैं, इसी के तहत आप यहां पर लिख सकते हैं कि ये दोनों जो है इक्वल है। सिर्फ ये दोनों इक्वल नहीं, बहुत सारे थ्योरम्स यहां से आप नोट डाउन करना चालू करना कि आपने क्या किया, आपने इस पॉइंट से इसके सेंटर को जोड़ा। तो अगर ये जो ओ पी लंबाई, ओ पी की जो सेगमेंट है, इसको अगर मैं दोनों तरफ एक्सटेंड कर दूं तो आप सिमेट्रिकली भी चीजों को समझिए कि सिमेट्रिक फिगर है, जो ऊपर है वो नीचे है, मिरर इमेज जैसा है, इसलिए सारी चीजें यहां पर सेम रहेगी। ये वाला एंगल ये वाला एंगल सेम होगा। अगर हम यहां पर ए बी कॉर्ड बना दें तो यहां पर ये भी नाइंटी ये भी नाइंटी होगा, क्योंकि एक तरीके से परपेंडिकुलर है ये, ठीक है, और परपेंडिकुलर होने पर ये यहां पर नाइंटी नाइंटी डिग्री बनाएगा। इसके ऊपर बहुत सारे सवाल बन सकते हैं, क्योंकि आपको मैंने एक बात और बता के रखी है, पहले जब राइट एंगल ट्रायंगल हम पढ़ रहे थे सिमिलर ट्रायंगल्स में, तो वहां पे मैंने एक बात दोहराई थी कि यहां पर मैं एक बार फिर से उसको दोहराऊंगा। ए बी सी अगर एक ट्रायंगल है, यहां से जब आप नाइंटी डिग्री का एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो यहां पर दोनों छोटे छोटे ट्रायंगल आपस में सिमिलर होने के साथ साथ बड़े ट्रायंगल के साथ भी सिमिलर। तो यहां से आप समझिए कि पी ए ओ एक राइट एंगल ट्रायंगल है, और आपने जब यहां से ए बी को जोड़ा तो यहां पर ये नाइंटी डिग्री का एंगल बन गया, मतलब ए एम जो है ये परपेंडिकुलर है ओ बी के। तो राइट एंगल ट्रायंगल में जो एंगल नाइंटी डिग्री का था वहां से आप एक परपेंडिकुलर बना रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, इस चीज को आपको समझना होगा। साथ में आप ये भी समझ के रख सकते हैं इसको कि ये एक पतंग है, ओ ए ओ ए पी बी क्या है, काइट है। काइट का मतलब पतंग, काइट का मतलब क्या है, पतंग, काइट का मतलब है पतंग। बात समझ में आ रही है? पतंग, पतंग में क्या होता है, एडजेसेंट साइड्स इक्वल होते हैं, ओ ए ओ बी इक्वल है, पी ए पी बी भी इक्वल है, एडजेसेंट साइड्स इक्वल होते हैं। इसमें होता क्या है, जो छोटा डायगोनल होता है ना वो बराबर हिस्सों में कट जाता है बड़े डायगोनल द्वारा। तो बड़ा डायगोनल ओ पी है, ये ए एम एम बी जो है दोनों आपस में बराबर करते हैं, साथ में नब्बे डिग्री पर करते हैं। तो ये छोटी छोटी सी बातें आप नोट डाउन कर सकते हो। अब यहां से और कुछ बातें नोट डाउन करना कि यहां वाला जो कोण पूरा का पूरा कोण था ये भी तो बाइसेक्ट होगा। अरे भाई अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, मतलब पूरा का पूरा अगर टू थीटा है तो ये बाइसेक्ट हो गया, आधा ऊपर आधा नीचे। साथ में अगर ये नाइंटी है तो ये नाइंटी डिग्री माइनस थीटा, ये भी नाइंटी डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा।
तो बहुत सारी चीजें आप यहां पर इस फिगर से सीख पा रहे हैं, ठीक है। अब जब बात होती है इसके लंबाई को निकालने की, तो कॉर्ड निकालने की जो बात है वो यहां पर मैंने आपको जो चीजें बताई थी सिमिलैरिटी वाले वीडियो में, जो हमने राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में सीखा था, वो सारी चीजें यहां अप्लाई होगी क्योंकि यहां वही फिगर बना हुआ है। बात समझ में आ रही है, कनेक्ट कर पा रहे हो चीजों को? चलिए अब वापस चलते हैं उस सवाल में। देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, a circle with radius r and chord P Q, circle with radius r and chord P Q whose length is two a। तो ये पी क्यू की लंबाई जो है ये टू ए दी हुई है। इसके एक्सट्रीम से tangents are drawn from P and Q which meet at T। तो P and और Q से आप क्या करते हैं, टेंजेंट बनाते हैं। पॉइंट T पर जाकर ये मिलता है। आपको T P की लंबाई ज्ञात करनी है। आपको दिया हुआ है कि P Q की लंबाई A है। तो देखिए हम क्या करेंगे, यहां कहीं पर तो इसका सेंटर रहा होगा O, ये जो O R है, O P है, इसका वैल्यू R है क्योंकि रेडियस आपको दिया हुआ है कि इसकी जो त्रिज्या है, ठीक है, इसकी त्रिज्या है R, R त्रिज्या है। तो अगर ये त्रिज्या है, साथ में आप अगर O T को जोड़ दें तो O T क्या करता है, अगर ये P Q है, इस पॉइंट को R मान लेते हैं, तो पूरा का पूरा P Q को ये बाइसेक्ट कर देता है दो बराबर हिस्सों में, और साथ में नब्बे डिग्री पर बाइसेक्ट करता है। ये सब आप जानते हैं। तो अगर यहां से हम इसकी बात करें कि यहां पर P T P T की लंबाई हमें चाहिए थी, तो P T को मैं थोड़ी देर के लिए x मान लेता हूं, मतलब x हमें चाहिए, तो इसी को मैं यहां पर x मान लेता हूं P T को। और P Q जो है, अगर इसकी पूरी लंबाई टू ए है तो आप जानते हैं बराबर हिस्सों में कटेगा, मतलब P से लेकर R तक की लंबाई जो है ये भी A होगा, P से लेकर R तक की लंबाई भी A होगी, और R से लेकर Q तक की लंबाई भी A हो जाएगी। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गया? तो अब यहां से अगर हमें इसका वैल्यू चाहिए, ठीक है, कैसे निकालेंगे, बहुत सारे तरीके हैं। देखिए आप यहां पर ऐसा समझ सकते हैं कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, O P जो होता है टेंजेंट के, ये ये रेडियस है, ये एक तरीके से रेडियस है, ये टेंजेंट है, तो टेंजेंट रेडियस परपेंडिकुलर होता है। O T जो है ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर है P R पे। सबसे पहली बात O T का वैल्यू क्या होगा, पाइथागोरस थ्योरम से आप जानते हैं O T जो होगा ये स्क्वायर रूट ऑफ O P का स्क्वायर प्लस P T का स्क्वायर होगा, होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो इसके तहत O T का वैल्यू जो है ये कुछ और नहीं है, ये है भाई R square plus X square का अंडर रूट, करेक्ट, ये O T का स्क्वायर है। अब देखिए इस ट्रायंगल की एरिया की बात करें तो किसी भी त्रिभुज की जो एरिया होती है वो होती है half into base into height, half into base into height. तो half into O T into P R आप लिख सकते हैं क्या, half into O T multiplied by P R is equal to half into, यहां पर आ जाएगा O P multiplied by P T, O P multiplied by P T. तो इसके तहत आप हाफ को हाफ को कट कर सकते हैं क्योंकि दोनों साइड हाफ कॉमन है। तो ये एरिया जो है, क्योंकि ये भी नब्बे डिग्री पर कट रहा है, ये भी नब्बे डिग्री पर कट रहा है, तो ये बेस तो ये हाइट बनेगा, इस इस वाले में अगर ये बेस तो ये हाइट बनेगा। यहां से जो वैल्यूज मिल रहे हैं, ओटी का वैल्यू जो था वो था square root of R square plus X square, ठीक। पीआर का वैल्यू क्या है, पीआर कहां गया, पीआर आपका ये है ए हो जाएगा, ठीक है।
साथ में ओपी का वैल्यू क्या है, ओपी का वैल्यू are है और पीटी का वैल्यू एक्स है, तो आर एक्स के बराबर होगा, करेक्ट। हमें एक्स निकालना है, एक एक्स तो बाहर है लेकिन एक एक्स जो है वो अंदर है स्क्वायर रूट के अंदर। तो मैं क्या करूंगा, दोनों तरफ स्क्वायर कर लूंगा, इससे हमारा काम आसान होगा। तो इसको भी स्क्वायर, इसको भी स्क्वायर, इसको भी स्क्वायर, इसको भी स्क्वायर। तो ये क्या हुआ, ये स्क्वायर रूट हटा देगा इसको, इसका स्क्वायर रूट जो है हट जाएगा, और जैसे ही स्क्वायर रूट हटा तो यहां पर ए स्क्वायर अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बन जाएगा a square r square plus a square x square is equal to r square x square, बराबर। अगर इस ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर को दूसरे तरफ हम ले जाएं तो यही चीज क्या हो जाएगा, is equal to में माइनस में आ जाएगा ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर। और इसी में से अगर मैं एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर को कॉमन निकाल दूं तो ये x square x square common आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर बचेगा इतना। तो क्या हम एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकाल सकते हैं? सिंपल है, ठीक, सिंपल है। अब डायरेक्टली आप इसको लिख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर बराबर क्या है, एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा a square r square divided by r square minus a square. और इस स्क्वायर रूट को हटाने के लिए दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेना होगा, स्क्वायर को हटाने के लिए। तो ये तो स्क्वायर को हटाएगा लेकिन नीचे यहां पर एक स्क्वायर रूट ऐसा आ जाएगा दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेने पर। तो a r into square root of r square minus a square इसका सही उत्तर है। तो इसमें जो ए ऑप्शन है यही सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। आपको यहां पर पीटी निकालने को बोला गया था तो इस तरीके से आप पीटी निकाल सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं जो आपको डायरेक्टली यूज करना है। कुछ थ्योरम्स जो हमने डिस्कस करके रखा हुआ है पहले, उन सभी थ्योरम्स को आपको स्ट्राइक करने होंगे फटाफट, क्योंकि देखिए यहाँ राइट एंगल के अंदर राइट एंगल है और वहां पर जो सिमिलैरिटी में राइट एंगल ट्रायंगल में जो चीजें हमने सीख के रखी है उसको यहां पर आपको फटाफट अप्लाई करना आना चाहिए। चलिए अगला सवाल, एक सर्कल दिया हुआ है जिसके जो कि is inscribed inside a quadrilateral A B C D touching side A B B C C D and D A at points P Q R S respectively. If B P is equal to four, S D is equal to six, B C is equal to seven, then what is the length of D C? तो देखिए, तो एक वृत्त जो है वो एक क्वाड्रिलेटरल यानी चतुर्भुज के अंदर इस तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पर ये A B C D मान लेते हैं इसको A B C D, ठीक ठीक है। और इसको क्रमशः point P Q R S पर टच करती है, मतलब ए बी को P पर, B C को Q पर, ठीक है, और सी ए को C D को R पर, और A D को पॉइंट A D बिंदु को कहां पर टच कर रही है तो S पर, ठीक। अब देखिए जो चीजें दी है उसको नोट डाउन करना चालू करना। जैसे B P का वैल्यू दिया हुआ है, B P का वैल्यू कितना है, ये B P आपको दिखाई दे रहा है, B P का वैल्यू है चार, और S D का वैल्यू कहां है, S D का वैल्यू ये है, ये हो गया छह, S D का वैल्यू है सिक्स, B P का वैल्यू है चार, B C का वैल्यू कितना है तो B C का वैल्यू है सात, तो B C मतलब यहां से लेकर यहां तक का जो वैल्यू है ये सात हो जाएगा। D C का वैल्यू आपको निकालना है, मतलब D C का मतलब ये वाला वैल्यू आपको निकालना है। कौन सा थ्योरम यूज करेंगे? देखिए एक चीज आप सिंपल याद रखिए, एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बनाए जाते हैं, दोनों टेंजेंट का लेंथ सेम होता है। तो ये एक्सटर्नल पॉइंट है कि नहीं, बी पॉइंट, यहां से आपने दो टेंजेंट बनाया, एक है बी पी दूसरा है बी क्यू, तो जितना बी पी है उतना बी क्यू होना चाहिए। मतलब अगर बी पी का वैल्यू चार है तो बी क्यू का वैल्यू भी चार होना चाहिए।
साथ में पूरा का पूरा बीसी आपको सात दिया है, अगर बीक्यू ने चार ले गया तो क्यूसी के लिए कितना बचा, सात माइनस चार, आपका जवाब होगा सात माइनस चार, मतलब क्यूसी का वैल्यू तीन है। अगर क्यूसी का वैल्यू तीन है तो ये जो सी सी आर है, इस सी आर का वैल्यू भी तीन ही होगा, क्योंकि सी से आपने दो टेंजेंट बनाया, एक है सी क्यू दूसरा सी आर, जितना सी क्यू होगा उतना सी आर होगा। साथ में आप देख रहे हैं डी से दो टेंजेंट बना हुआ है, एक डी एस है दूसरा डी आर है, तो डी एस का वैल्यू छह है तो डी आर का वैल्यू भी छह होगा। और आपको सी डी का वैल्यू निकालना था तो सी डी में एक डी आर छुपा हुआ है जो कि छह है, एक आर सी छुपा हुआ है जो कि है तीन है, तो छह प्लस तीन कर लीजिए तो टोटल लेंथ यहां से लेकर यहां तक का वैल्यू होगा नौ, सिक्स प्लस थ्री। क्लियर है? तो एक ही चीज हम यहां पर यूज कर रहे हैं जिसके तहत क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहा है कि एक्सटर्नल पॉइंट से आप किसी भी सर्कल पर दो टेंजेंट बना सकते हैं और ये दोनों इक्वल होता है। पीए जो होता है पीबी के बराबर होता है, पीए जो होता है ये पीबी के बराबर होता है। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए अब ये सवाल सिमिलर सवाल है, ठीक है। इसमें आपको दिया हुआ है एसी साइड फाइंड करना है। अब एसी फाइंड करना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आपके पास यहाँ बीडी का वैल्यू बारह दिया था, तो जितना बीडी होगा उतना ही बीएफ होगा, और बीएफ जितना बीडी है यानी बारह हुआ, ठीक है। अगर ये बारह हुआ तो ऊपर वाला जो लंबाई है एएफ, इसकी लंबाई क्या होगी? देखिए भाई आपको ए से लेकर सी तक की लंबाई पच्चीस दी है, जिसमें से हमने ये देख लिया कि बीएफ का वैल्यू जो है बारह है। अगर ये बारह है तो बचा हुआ तेरह यहां पर आएगा एएफ की जगह पे। अगर एएफ तेरह है तो एई का वैल्यू भी तेरह होगा, एई का वैल्यू भी तेरह होगा। साथ में सीडी का वैल्यू नौ है तो सीई का वैल्यू भी नौ होगा। आपको क्या निकालना था सवाल में, एसी निकालना था, तो ए का मतलब यहां से लेकर यहां तक की लंबाई, तो एई का वैल्यू तेरह है, ईसी का वैल्यू नौ है, तेरह प्लस नौ करोगे तो कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, बाईस यहां पर आ जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए अगला सवाल यहां पे दिया हुआ है, इस फिगर में एक सर्कल दिया है जिसके साइड्स जो है वो क्वाड्रिलेटरल पीक्यूआरएस को टच करती है, ठीक है, जिसके circle touches the sides of the quadrilateral P Q R S, तो पीक्यूआरएस क्वाड्रिलेटरल है जिसके साइड्स को यहां पर सर्कल टच कर रहा है। अब दिया हुआ है रेडियस जो है सर्कल का नौ सेंटीमीटर है, एंगल आरएसपी और एसआरक्यू दोनों साठ डिग्री है। समझिएगा यहां से एंगल आरएसपी जो है, आरएसपी, अच्छा ये वाला एंगल जो है ये साठ डिग्री है और साथ में एसआरक्यू जो है ये भी साठ डिग्री है, दोनों के दोनों साठ डिग्री है, ठीक। पीक्यूआर ले लीजिए, चाहे आप यहां से क्यूपीएस ले लीजिए, दोनों के दोनों एक सौ बीस डिग्री बना रहे हैं। इसमें दिया है what is the perimeter of the quadrilateral, quadrilateral का पेरीमीटर निकालना है, बस आपको दिया है रेडियस, सर्कल का रेडियस दिया हुआ है, कैसे निकालेंगे? देखिए यहां पर आप एक चीज हमेशा पकड़ के रखिए कि बाहर वाले बिंदु से जैसे ही आप यहां पर दो टेंजेंट बनाते हैं तो यहां पर यह भी नौ होगा और यह भी नौ होगा, क्योंकि दोनों रेडियस है, एक तरीके से दोनों के दोनों क्या है, रेडियस है।
तो सेंटर से जब आप ओ आर को जोड़ देते हैं तो ये ओ आर के ऊपर वाला ट्रायंगल, ओ आर के नीचे वाला ट्रायंगल, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, ये ओ आर के ऊपर वाला ट्रायंगल, ओ आर के नीचे वाला ट्रायंगल, दोनों के दोनों कॉन्ग्रुएंट होते हैं। मतलब कि आप अगर सेंटर से इस बिंदु को जोड़ दें तो जो साठ डिग्री है वो बराबर बराबर दो हिस्से में कट जाएगा, मतलब तीस डिग्री ऊपर तीस डिग्री नीचे, इस तरीके से कट जाएगा, ठीक है। मतलब ये जो साठ है इसको मैं तोड़ के लिख लेता हूं कि ऊपर भी तीस डिग्री और नीचे भी तीस डिग्री, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। एक्सटर्नल पॉइंट से जो पूरा का पूरा कोण बनता है ये बराबर बराबर हिस्से में कटता है, इसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कशन किया है अभी अभी। अब बताइए भाई हमको क्या निकालना है, चतुर्भुज का परिमाप निकालना है, कैसे निकालेंगे? देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको समझाता हूं। ये एंगल कितना है, नब्बे डिग्री है। एक ट्रायंगल है, इसको आपको मैंने कई बार बताया है पहले भी, एक बार फिर से सुन लीजिए। नब्बे डिग्री, तीस डिग्री और साठ डिग्री वाला ट्रायंगल। नब्बे डिग्री, तीस डिग्री और साठ डिग्री वाले ट्रायंगल में तीस डिग्री के सामने वाला साइड अगर एक यूनिट है तो साठ डिग्री के सामने वाला साइड रूट थ्री यूनिट होता है और नब्बे डिग्री के सामने वाला साइड दो यूनिट होता है। इसको हमने साइन रूल, कोसाइन रूल में भी देखा है, इसको हमने ट्रिग्नोमेट्री में भी देखा है, और एक बार फिर से यहां पर आज हम उस चीज को अप्लाई कर रहे हैं। तो यहां पर देखिए अगर एक तीस डिग्री एक नब्बे डिग्री तो तीसरा साठ डिग्री होगा, ये आप लोग जानते हैं। अब तीस डिग्री के सामने रेडियस है मतलब नौ यूनिट, तो ये साठ डिग्री बनेगा ऊपर, इस साठ डिग्री के सामने जो लेंथ बनेगा ये भी ये बनेगा नौ रूट थ्री यूनिट, क्लियर। और अगर ये नौ रूट थ्री है तो यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है ये भी नौ रूट थ्री होगा। और सिमेट्रिक फिगर है, यहां पे भी साठ डिग्री बन रहा है ना, तो इसका मतलब ये अगर तीस होगा ये भी तीस होगा, मतलब ये भी नौ रूट थ्री होगा और ये वाला लंबाई भी नौ रूट थ्री होगा, ठीक है। तो आपको और अच्छे से समझने के लिए ए बी सी और डी इसका नाम दे देते हैं। मतलब जो एस डी है, एस सी है, सी आर है और बी आर है, सारे के सारे क्या हो गए, नौ रूट थ्री हो गए। यहां तक क्लियर हो गई बातें। चलिए अब इस छोटे वाले ट्रायंगल में आइए, जिसमें अगर मैं इसको जोड़ूं तो ये पूरा का पूरा बीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री था। एक सौ बीस डिग्री बराबर बराबर हिस्से में कट जाएगा, मतलब ये साठ डिग्री का हो जाएगा और ये भी साठ डिग्री का। अब कोई भी एक ट्रायंगल से आप समझिएगा, जैसे कि ये ओ बी क्यू ट्रायंगल के ऊपर आइए, ये नब्बे डिग्री होगा, साठ डिग्री होगा, यहां पर तीस डिग्री होगा, करेक्ट। अब देखिए ये जो ओ बी है ये नौ है, साठ डिग्री के सामने नौ है, तो साठ डिग्री के सामने जो वैल्यू है रूट थ्री के बराबर होता है, मतलब रूट थ्री बराबर इतना है, मतलब एक यूनिट बराबर तीन रूट थ्री होगा। मतलब ये जो तीस डिग्री वाला कोण है, ये जो क्यू ओ बी, इसके पीछे वाला साइड है क्यू बी, इसका वैल्यू हो जाएगा थ्री रूट थ्री, होगा कि नहीं होगा, इसका वैल्यू थ्री रूट थ्री। अब जैसे आपने देखा सिमेट्रिसिटी से सारे के सारे थ्री रूट थ्री है, तो आपको यहां पर भी समझना होगा कि यहां सारे के सारे जो है, चाहे आप इसकी बात करें क्यूबी की वैल्यू थ्री रूट थ्री है, ए क्यू का वैल्यू भी थ्री रूट थ्री है, ठीक है, पी ए का वैल्यू भी थ्री रूट थ्री है और पी डी का वैल्यू भी थ्री रूट थ्री ही है, सारे के सारे थ्री रूट थ्री हो जाएंगे। यहां तक क्लियर।
चलिए अब यहां से समझिएगा कि नाइन रूट थ्री को हमने चार बार लिखा है, थ्री रूट थ्री को भी हमने चार बार लिखा है, तो पेरीमीटर क्या होता है, सबकी योगफल ही होता है। तो यहां से आप चार मल्टीप्लाइड बाय इसको दोनों को एक बार लिख लीजिए, नौ root three plus three root three, क्योंकि ये भी चार बार है ये भी चार बार है, तो पहले मैं इसको जोड़कर चार गुना कर लेता हूं, तो हो जाएगा बारह रूट थ्री मल्टीप्लाइड बाय चार, मतलब कितना, अड़तालीस रूट थ्री। ठीक है, तो बहुत अलग अलग तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन one of the best method मैंने आपको यहाँ पर बताया है। ठीक है, तो इसको आप नोट करके रखिए और यहाँ पर आप रेशियो के तहत तीस साठ नब्बे डिग्री वाले ट्रायंगल में क्या होता है ये इसके तहत आप इसको सॉल्व कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है इस फिगर में P point से दो tangent P A P B draw किए जाते हैं सर्कल विद सेंटर O, जिसका रेडियस है पांच, इसका रेडियस पांच है। From point O, O C and O D are drawn parallel to P A and P B। मतलब समझिएगा यहां से O C जो है ये पैरेलल है P A के, O D जो है पैरेलल है P B के, ठीक है, सेंटर O है। A B की लंबाई जो है वो है पांच, A B की लंबाई पांच है, A B की लंबाई आपको दी गई है पांच, आपको निकालना है C O D का वैल्यू, तो C O D यहां पर ये वाला एंगल है, इसको बताना है। देखिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, कभी भी किसी कॉर्ड की लंबाई जो है, अगर किसी कॉर्ड की लंबाई रेडियस के बराबर हो गई, जैसे कि समझिए यहां पर ये ए ओ और ए बी, हालांकि फिगर में वैसा दिखाई नहीं दे रहा है, बट आप समझिएगा इस बात को कि इसकी त्रिज्या भी पांच सेंटीमीटर है, साथ में ये जो जीवा है ए बी इसकी लंबाई भी पांच है। ठीक है, तो अगर ये भी पांच है ये भी पांच है, मतलब ये ट्रायंगल को समझिए, ये ट्रायंगल कोई और ट्रायंगल नहीं है, ट्रायंगल ए ओ बी। ठीक है, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज में सारे के सारे एंगल्स भी इक्वल होते हैं, सारे के सारे साइड्स भी इक्वल होते हैं। मतलब ये जो एंगल होगा ए ओ बी, ये ए ओ बी एंगल कुछ और नहीं होगा, साठ डिग्री हो जाएगा यहाँ पे। बात समझ में आ रही है, साठ डिग्री। और इसको समझिएगा, ये नब्बे डिग्री है तो ये भी नब्बे डिग्री, अगर नब्बे नब्बे मतलब एक सौ अस्सी डिग्री, तो ये जो पीछे वाला साइड है ये भी एक सौ अस्सी डिग्री माइनस का साठ होगा, मतलब एक सौ बीस डिग्री हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसको भी हमने पिछले वीडियोस में कवर किया, इस वीडियो में भी हमने देखा कि अगर पूरा का पूरा टू थीटा था तो यहां पर एक सौ अस्सी डिग्री माइनस टू थीटा बन रहा था। ठीक है, एंगल्स वाले वीडियो में भी हमने इसके बारे में चर्चा किया है कि यहां जो एंगल बनता है, यहां जो बनता है, ये सप्लीमेंट्री होते हैं, क्योंकि यहां पर यहां वाले एंगल भी सप्लीमेंट्री हो गए, तो बाकी बचे हुए भी एक सौ अस्सी डिग्री का सम बनाएगा। अब क्योंकि ये दोनों पैरेलल लाइंस है, क्योंकि ये दोनों पैरेलल लाइंस है, तो यहां पर जो एंगल बनेगा वही एंगल यहां बनेगा, क्योंकि ये इसके पैरेलल है ना, एक तरीके से आपने इसको शिफ्ट कर दिया यहां पर, तो ये भी एक सौ बीस डिग्री ही बनेगा, कोई और यहां पर एंगल बनने की संभावना नहीं है, क्योंकि ये दोनों पैरेलल लाइन है। तो जितना लाइन यहां एंगल यहां पे उतना एंगल यहां पे होगा, क्योंकि अगर मैं यहां से सपोज करिए इस तरीके से इसको जोड़ देता हूं, तो ये वाला एंगल अगर अल्फा होगा तो ये एंगल भी अल्फा होगा, क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं, संगत कोण। ये अगर बीटा होगा तो ये भी बीटा होगा, और जब यहां पर अल्फा प्लस बीटा एक सौ बीस है तो यहां पर भी अल्फा प्लस बीटा जो है एक सौ बीस डिग्री ही होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहां दिया हुआ है पी ए पी बी जो है टेंजेंट है to a circle with centre O from a point P outside the circle. P A A B are A B are points on a circle. If P B B is equal to forty degree then what is the value of O A B. तो देखिए जब तक आप डायग्राम नहीं बनाएंगे तब तक यहां पर बातें समझ में नहीं आएंगी, तो सर्कल बना लेते हैं। बोला गया पी ए पी बी जो है बाहिर बिंदु पी से ओ केंद्र वाले सर्कल पर स्पर्श रेखाएं हैं, मतलब इस तरीके से दो स्पर्श रेखाएं हमने पहले बना दी। ये पॉइंट पी है, ये ए है, ये बी है, ठीक है। ओ केंद्र है यहां पर, तो ओ जो है यहां पर केंद्र है, क्लियर है। ए पी बी का वैल्यू दिया है, ए पी बी का वैल्यू जो है चालीस डिग्री दिया हुआ है, तो ए पी बी मतलब ये वाला जो एंगल है ये चालीस डिग्री यहां पर दिया हुआ है A P B. O A B का वैल्यू दिया हुआ है। अच्छा ओ ए बी का वैल्यू क्या है ये हमको फाइंड करना है। तो देखिए कैसे सॉल्व किया जाए इसको। सबसे पहली बात आप समझिए, अगर मैं यहां पर नब्बे डिग्री और नब्बे डिग्री दोनों को जोड़ दूं, क्योंकि त्रिज्या है ना रेडियस, तो ये दोनों नब्बे डिग्री होगा, ये भी नब्बे ये भी नब्बे। अब आप समझिए अगर यहां चालीस बनता है तो यहां एक सौ अस्सी, एंगल ए ओ बी कुछ और नहीं होता, एक सौ अस्सी डिग्री माइनस चालीस डिग्री होता है, मतलब कितना एक सौ चालीस डिग्री। यदि मैं इसे जोड़ दूं, इस तरीके से जोड़ दूं, तो ट्रायंगल, ये जो ट्रायंगल ए ओ बी है ये क्या ट्रायंगल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, सम द्विबाहु त्रिभुज है ये। सम द्विबाहु त्रिभुज क्यों? क्योंकि दो एंगल, दो साइड्स यहां पर इक्वल है, और आप लोग जानते हैं दो साइड्स इक्वल होने के साथ साथ इसके पीछे के जो एंगल्स होते हैं ये भी इक्वल हो जाते हैं। तो यहां पर दो साइड्स इक्वल होने के साथ साथ इसके पीछे के साइड, मतलब अगर ओ ए बी को मैं थीटा मानूं तो ओ बी ए भी थीटा हो जाएगा, मतलब इस पूरे ट्रायंगल में टू थीटा प्लस एक सौ चालीस डिग्री जो है ये एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होगा। तो सिंपल है, टू थीटा का वैल्यू कितना होगा, एक सौ चालीस को दूसरे जगह भेजेंगे तो चालीस डिग्री, तो थीटा का वैल्यू कितना आएगा तो बीस डिग्री। यानी डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक अगर आप सीखना चाहते हैं तो ये चालीस डिग्री इसका आधा कर लीजिए, यहां पर जो वैल्यू आएगा इसका आधा रहेगा, चालीस का आधा बीस डिग्री, ठीक है। यहां पर समझ में आ गया, ये शॉर्ट ट्रिक हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला सवाल यहां पर आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है। यहां पर दिया है ए बी और ए सी जो है दो टेंजेंट है किसी सर्कल पर जिसका रेडियस है छह सेंटीमीटर। तो एक सर्कल इस तरीके से हम बना लेते हैं जिसमें कि ए बी और ए सी जो है दो टेंजेंट है। अब देखिए अगर ए बी और ए सी दो टेंजेंट है, इसका मतलब यही होगा कि ए पॉइंट से बनाए गए दो टेंजेंट है ए बी और ए सी, ठीक है। यहां से दिया गया इसका रेडियस जो है, सर्कल का रेडियस छह है, तो मैं मान लूं कि यहां पर अगर सेंटर ओ है तो यहां से इसका लंबाई और इसका लंबाई दोनों के दोनों सिक्स सेंटीमीटर का होगा, चाहे ओ बी की बात हो चाहे ओ सी की बात हो। A B square plus A C square की बात हो रही है, ठीक है। बी ए सी एंगल जो है साठ डिग्री का है, बी ए सी एंगल साठ डिग्री का है। अगर मैं यहां से इसको जोड़ लूं, ओ ए को जोड़ लूं, पूरा का पूरा एंगल बी ए सी साठ डिग्री है, मतलब ये थर्टी डिग्री होगा तो ये भी थर्टी डिग्री का ही होगा, क्योंकि साठ डिग्री पूरा बना तो सेंटर से इस पॉइंट को जोड़ने पर ये एंगल जो है बाइसेक्ट हो जाता है, जितना ऊपर उतना नीचे, थर्टी डिग्री थर्टी डिग्री। आपको वैल्यू निकालना है ए बी स्क्वायर का प्लस ए सी स्क्वायर का। तो देखिए बहुत सारी बातें आपको समझ में आएगी यहां पर, क्योंकि अगर ये नाइंटी है तो ये वाला साठ डिग्री होगा, और अगर ये नाइंटी है तो ये वाला भी साठ डिग्री होगा।
ठीक है। और तीस, साठ और नब्बे डिग्री वाले ट्रायंगल में कई बार हमने डिस्कशन कर लिया कि तीस डिग्री के सामने जो एंगल है वो वन होगा, तो साठ डिग्री के सामने वाला एंगल रूट थ्री होगा। एक यूनिट का वैल्यू छह है तो रूट थ्री का वैल्यू सिक्स रूट थ्री होगा। एसी का वैल्यू भी सिक्स रूट थ्री, एबी का वैल्यू भी सिक्स रूट थ्री, मतलब आपको एबी का स्क्वायर प्लस एसी का स्क्वायर निकालना है तो ये सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर होगा प्लस ये भी सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर ही रहेगा। मतलब कुल मिला के सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर को बाहर निकाल लेते हैं स्क्वायर से, तो सिक्स रूट थ्री पूरा का पूरा बाहर आ गया। यहां बच गया एक, यहां बच गया एक, मतलब एक प्लस एक रूट टू अंदर रह गया। रूट टू इंटू रूट तीन जो है ये दोनों का दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा तो रूट छह बनाएगा, मतलब सिक्स रूट सिक्स इसका उत्तर हो जाएगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर है। बात समझ में आ गई? तो जो छोटी छोटी सी प्रॉपर्टी है उसको कनेक्ट करके ऐसे सवालों को आप विद इन सेकेंड्स सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, पी क्यू आर एस जो है दो पैरेलल tangents है to a circle with radius r. A third tangent Q T S is drawn at point T of tangency is drawn to the drawn as shown in the figure. ठीक है, if P Q is equal to thirty two, P Q का वैल्यू थर्टी टू दिया हुआ है आपको और आर एस का वैल्यू दिया हुआ है, आर एस का वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट फाइव दिया हुआ है। ठीक है, आपको निकालना है what is the circumference. देखिए कभी भी आपको एक सर्कल में दो पैरेलल टेंजेंट दिए गए, साथ में बोला गया ये एक तीसरा टेंजेंट यहां पर इस तरीके से बनाया हुआ है, ठीक है, तीसरा टेंजेंट, और आपको बोला जा रहा है कि यहां से आपको रेडियस निकालना है इस सर्कल का। ठीक है, तो r बराबर डायरेक्टली क्या होता है, ये होता है thirty two into twelve point five का स्क्वायर रूट। तो अगर एक दो को उठा के मैं इसमें मल्टीप्लाई कर दूं तो बन जाएगा पच्चीस, ये बन जाएगा दो क्योंकि एक सेंड वहां किए थे तो ये सोलह बन जाएगा, तो सोलह का स्क्वायर रूट होता है चार, पच्चीस का पांच होता है, मतलब इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, वैल्यू हो गया बीस। तो रेडियस इसका बीस है। सरकमफ्रेंस निकालने की बात करें तो सरकमफ्रेंस इस सर्कल का निकालना था तो टू पाई are होता है, आर का वैल्यू बीस आ गया तो चालीस पाई इसका उत्तर हो जाएगा, चालीस पाई इसका उत्तर हो जाएगा। तो देखिए सवालों को सॉल्व करना तो बहुत आसानी से हो जाता है, लेकिन इस चीज को समझना है कि ऐसा क्यों हुआ, तो बहुत सारे थ्योरम्स यहाँ पे कनेक्टेड है, इंटर कनेक्टेड है एक दूसरे से, तो मैं थोड़ी सा आपको यहाँ पर बता देता हूँ चीजों को कि हो क्या रहा है। देखिए समझिएगा यहाँ पर कि क्या चीजें हैं। देखिए ये बात और आप नोट डाउन कर सकते हैं इस थ्योरम को समझने के पहले कि इसके ऊपर हमने एक क्वेश्चन अभी अभी डिस्कस भी किया था। अगर एक क्वाड्रिलेटरल जो है वो किसी सर्कल को इस तरीके से टच कर रहा है तो आप इस पॉइंट का नोट कर लेना कि जो ए बी की लंबाई प्लस सी डी की लंबाई होगी, यानी विपरीत दिशाओं में जो दो साइड्स है ए बी प्लस सी डी बराबर होता है ए डी प्लस बी सी, बराबर होता है ए डी प्लस बी सी। इसका नोट बना लीजिएगा, ये प्रूफ है कि अगर मैंने इसको ए माना तो ये भी ए होगा, ये एक्स माना तो ये भी एक्स होगा, ये वाई माना तो ये भी वाई होगा, ये जेड माना तो ये जेड होगा, क्योंकि एक्सटर्नल पॉइंट से दोनों टेंजेंट का लंबाई सेम होता है। इसके तहत ये सी डी है तो ये ए बी है, सी डी और ए बी का लेंथ अगर देखोगे तो ए एक्स वाई जेड यहां पर भी है, साथ में ए डी और बी सी का लेंथ देखोगे तो ए एक्स वाई जेड यहां पर भी है, यानी दोनों तरफ x plus y plus z और ए यहां भी है यहां भी है, मतलब L S S equal to R S S, मतलब जो C D plus A B का लेंथ होगा वही A B plus A D plus B C का लेंथ हो जाएगा। क्लियर। अब यहां पर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं कि अभी जो हम सवाल देख रहे हैं वो क्या है। देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको चीजों को समझाऊंगा। यहां आप इस फिगर को देखिए, यहां पर क्या दिया हुआ है, A B, B D and C D are three tangents to a circle with centre O at point A, E and C. तो ये इस वृत्त का केंद्र O है, इस वृत्त के केंद्र O पर हमने तीन टेंजेंट बनाया, एक है ए बी, एक है बी डी, एक है सी डी। कहां कहां पर, तो A point पर, E point पर और C point पर। अभी तक हमने ये देखा है कि एक्सटर्नल पॉइंट से, किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से सर्कल पर दो टेंजेंट बनाए जा सकते हैं, एक बी ए और एक बी ई। दो टेंजेंट हम बना सकते हैं, जिसमें से यदि आप देखोगे तो यहां पर यहां से दो टेंजेंट बने और जैसे ही दो टेंजेंट बनते हैं इस पॉइंट को जोड़ने पर जो ऊपर वाला फिगर है नीचे वाला फिगर सेम होता है। तो अगर यहां पर ये वाला एंगल अल्फा होगा तो ये जो छोटा वाला एंगल है ये भी अल्फा होगा, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होता है। ये हमने अच्छे से डिस्कशन किया है इसके बारे में। अब इस फिगर को फिर से एक बार देखेंगे, इस पॉइंट के तहत यदि आप देखोगे, इस पॉइंट के तहत आप देखोगे तो यहां से भी तो दो टेंजेंट बने हुए हैं, यहां से यहां तक। जैसे ही आपने इसको जोड़ा तो अगर ये वाला एंगल बीटा यहां बना हुआ है तो ये वाला एंगल भी यहां पर बीटा बनेगा, ठीक। तो एक थ्योरम ये कहता है कि आपने तीन टेंजेंट जैसे ही बनाया, A B tangent, C D tangent और बीई टेंजेंट, तो यहां से आपको समझना होगा कि इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से जो दो एंगल बने, एक एंगल बना, सबसे पहली बात यहां पर बी ओ सी जो एंगल बना, एंगल बी ओ डी, इसकी बात करूंगा मैं, बी ओ डी, इस बी ओ डी एंगल का वैल्यू क्या है, अल्फा प्लस बीटा है, अल्फा प्लस बीटा है। और अगर आप यहां से ए ओ सी देखेंगे, ए ओ सी की बात करते हैं, ए ओ सी मतलब यहां से यहां तक और यहां तक, यहां पर अल्फा दो बार है, बीटा दो बार है, यानी टू अल्फा प्लस बीटा है, twice into alpha plus beta, ये आपका ए ओ डी। मतलब यहां से आपको समझ में आ रहा है कि एंगल ए ओ सी बी ओ डी का दुगना है या एंगल बी ओ डी जो है वो ए ओ सी का आधा होता है। बात समझ में आ गई। तो अभी हम जो क्वेश्चन देख रहे हैं वो इसी का ही रिजल्ट है, क्योंकि इस क्वेश्चन में हुआ क्या कि ये जो साइड टेंजेंट सी डी है और टेंजेंट ए बी जो है एक दूसरे के पैरेलल हो गए, पैरेलल हो गए कि नहीं? जैसे ही ये पैरेलल हो गए तो आपको समझना होगा कि एंगल ए ओ सी जो हमने डिस्कस किया था पिछले वाले में, ये पूरा का पूरा एंगल ए ओ सी कितना हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री बन गया। अगर एंगल ए ओ सी एक सौ अस्सी डिग्री बन गया तो ऐसे कंडीशन में एंगल बी ओ डी जो है ये नब्बे डिग्री बन जाएगा। बी ओ डी क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री बन जाएगा। अगर ये नब्बे डिग्री हो गया, सेंटर से जब आप यहां इस टेंजेंट को जोड़ेंगे तो फिर से क्या हुआ, एक नब्बे डिग्री ट्रायंगल है ए बी सी, और यहां से आपने नब्बे डिग्री बना दिया पीडी, यही तो हो रहा है ना। नब्बे डिग्री राइट एंगल ट्रायंगल पहले से ही था बीओडी, इसके वर्टेक्स से आपने एक रेडियस बनाया तो ये भी तो टेंजेंट है, रेडियस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, मतलब नब्बे डिग्री वाले ट्रायंगल में नब्बे डिग्री वाले एंगल से आपने हाइपोटेन्यूज पर एक राइट एंगल बना दिया, ऑल्टीट्यूड बना दिया। तो मैंने आपको वहां पे भी बताया था कि टेंजेंट्स में इसका भरपूर यूज होगा, यहां पे यही चीज यूज हो रहा है क्योंकि वहां पे आप एक चीज डिस्कस कर चुके हैं और यहां पर उसी चीज का यूज होगा कि जो बीडी का स्क्वायर होता है, बीडी का स्क्वायर जो होता है वो एडी इंटू सीडी के बराबर होता है। इसके बारे में डिस्कशन हुआ था वहां पे कि बीडी का स्क्वायर होता है एडी इंटू सीडी। अगर आपने नहीं देखा है सिमिलैरिटी में राइट एंगल ट्रायंगल जो है उसको अच्छे से समझ के आइएगा, वहां पे मैंने आपको बता के रखा है बीडी का स्क्वायर एडी इंटू सीडी होता है। तो इसी के तहत ये जो रेडियस होगा ना आर स्क्वायर, ये आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा बीई इंटू ईसी होगा कि नहीं, आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा BE into ED. BE का लेंथ बीडी बीई का लेंथ कितना है एक्स है, तो ईडी का लेंथ है वाई। और सवाल में क्या दिया था, सवाल में आपको एबी का लेंथ और सीडी का लेंथ दिया था। अब यहां से इस चीज को समझिए कि एक्सटर्नल पॉइंट से किसी भी सर्कल पर दो टेंजेंट बनते हैं, अगर ये y है तो ये लेंथ भी y होगा, अगर ये लेंथ x है तो ये लेंथ भी x होगा। इसका मतलब जो ये है A B multiplied by C D, इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो इस रेडियस के स्क्वायर के बराबर होगा। आर स्क्वायर बराबर एक्स वाई होता है, आर बराबर square root of x y. अब आपको समझ में आ गया होगा कि फटाफट मैंने एक लाइन में कैसे यहां पर लिख दिया कि अगर ये बत्तीस है और ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव है तो इस रेडियस का वैल्यू क्या होगा, रेडियस का वैल्यू हो जाएगा square root of thirty two into twelve point five. Clear? तो सवाल तो बहुत सार, सारे बना सकते हो आप, लेकिन उसको अप्लाई करना इस तरीके से फटाफट रिजल्ट बना के रखना जो आप कर सकते हैं, अगर आप ये कर पाएंगे तो आपके एग्जाम में जो है टाइम बहुत ज्यादा सेव होगा। तो थ्योरम ज्यादा से ज्यादा बनाइए geometry में या एडवांस मैथ के सभी टॉपिक्स में, तो आपके जो है question with in second solve हो जाएंगे। आशा करता हूं ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगला सवाल देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, दो आइडेंटिकल सर्कल्स है जिसका रेडियस है चार सेंटीमीटर। ये आपका previous year S S C C G L exam का क्वेश्चन है। तो यहां से आपको समझना होगा, in the given figure two identical circles of radius four centimetre touch each other at point touch each other. A and B are the centres of the two circles. R Q is the tangent, R Q is the tangent, then what is the length of R Q. देखिए यहां पर सवाल में दिया हुआ है ये दो सर्कल्स आइडेंटिकल है, मतलब जितना रेडियस इसका उतना रेडियस इसका, त्रिज्या है चार सेंटीमीटर, मतलब ए क्यू की लंबाई चार होगी। अगर इस पॉइंट को हम पी क्यू आर है, एस भी है, पी क्यू आर एस, इसको टी मान लेते हैं, तो ए टी और टी बी दोनों के दोनों चार होंगे, बी पी भी चार होगा। ठीक है, आपको आर क्यू की लंबाई निकालने को कहा गया है, तो आर क्यू की लंबाई क्या है, कोशिश करते हैं इसको निकालने की। देखिए अगर मैं इस ए एस को जोड़ दूं तो ए एस की लंबाई यहां, ए एस की लंबाई भी चार होगी क्योंकि रेडियस है।
साथ में अगर ये नब्बे डिग्री है, ये नब्बे डिग्री है, तो आपको समझना होगा कि ये जो ट्रायंगल है आर क्यू पी और जो ट्रायंगल है ए एस पी, ये दोनों सिमिलर हो जाएंगे। Triangle R Q P similar to triangle A S P होगा कि नहीं, क्योंकि भाई एक एंगल दोनों में कॉमन है और एक नब्बे डिग्री एक नब्बे डिग्री, तो जितना ये वाला एंगल होगा उतना ही ये वाला एंगल हो जाएगा, सिमिलर हो जाएंगे दोनों के दोनों एंगल्स। अब इसमें आपको निकालना क्या, आपको आर क्यू की लंबाई चाहिए, आर क्यू की लंबाई। तो आर क्यू की लंबाई निकालने के लिए आप यहां पर पाइथागोरस थ्योरम का यूज जरूर कर सकते हैं। जैसे आर क्यू का जो स्क्वायर है प्लस पी क्यू का जो स्क्वायर है ये बराबर आर पी का स्क्वायर होगा, ठीक है। ये पहला चीज आप यहां पर यूज कर सकते हैं जिससे आर क्यू का वैल्यू आ रहा है। दूसरी बात हम यहां पर क्या यूज कर सकते हैं, यहां पर नब्बे डिग्री के सामने आर पी है, तो यहां पर इस सिमिलैरिटी की हम यूज करेंगे कि नब्बे डिग्री के सामने यहां आर पी है बड़े ट्रायंगल में, तो बड़े ट्रायंगल में आर पी अगर मैं लूं तो छोटे ट्रायंगल में मुझे ए पी लेना होगा, यानी पी ए, आप इसको लिख सकते हैं या ए पी ले सकते हैं, बात एक ही है। साथ में कौन सा साइड लेने पर हमें फायदा है, देखिए अगर मैं यहां से इस साइड को लूं, इस वाले एंगल को लूं, तो इस एंगल के सामने यहां आर क्यू है बड़े वाले ट्रायंगल पे, तो आर क्यू लिख लेते हैं, तो यहां से आपका ए एस आ जाएगा। मतलब देखिए इन दोनों का रेशियो हमारे पास है कि अगर आर पी का वैल्यू ए पी है तो आर क्यू का वैल्यू ए एस है। ए पी का मतलब कितना, ए पी का मतलब यहां से लेकर यहां तक का वैल्यू यानी बारह, तो ए पी के जगह मैं लिख लेता हूं बारह, और ए एस मतलब ए एस का वैल्यू है चार, तो ये हो जाएगा चार। तो चार से अगर इसको कट कर दिया जाए तो ये बन जाएगा थ्री is to one, तीन अनुपात एक, मतलब ये जो वैल्यू है कितना हो गया, थ्री अनुपात वन हो गया, तीन है और ये वन हो गया। मतलब अगर इसको मैं थ्री एक्स ले लूं तो ये एक्स बन जाएगा, और आर क्यू का वैल्यू अगर एक्स है, आर क्यू का वैल्यू अगर एक्स है तो आर पी का वैल्यू है थ्री एक्स, आर पी का वैल्यू थ्री एक्स है, यही आपको मिला। आर पी का वैल्यू अगर आर क्यू का वैल्यू एक्स है तो आर पी का वैल्यू थ्री एक्स है। यहां से आपको आर क्यू की लंबाई चाहिए थी जिसका वैल्यू एक्स है, तो आप यहां से निकाल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत सिंपल हो गया ना। अब आपके पास आर पी का वैल्यू है जो कि थ्री एक्स है, ये बन जाएगा nine x square, R Q का वैल्यू एक्स स्क्वायर हो गया। पी क्यू, पी क्यू मतलब यहां से लेकर यहां तक चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार यानी सोलह, सिक्सटीन का स्क्वायर है ये। तो देखिए अगर ये नाइन एक्स स्क्वायर है, ये एक्स स्क्वायर है, मतलब एट एक्स स्क्वायर बराबर सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन दिया हुआ है। एक सोलह को आठ से काटेंगे तो दो बचेगा, तो x का वैल्यू हो जाएगा इसका स्क्वायर रूट, तो सोलह का स्क्वायर रूट तो चार होता है, लेकिन ये रूट टू अंदर फंसा रहेगा, तो चार रूट टू जो है इस सवाल का सही उत्तर होगा। ये आपके प्रीवियस ईयर SSC CGL के पेपर में आया हुआ सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A line cuts two concentric circles. The length of the chords formed by the line on the two circles are four centimeters and sixteen centimeters. What is the difference between the square of the radius of the two circles? तो दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स आपको दिया हुआ है इस तरीके से, और बोला गया एक कॉर्ड है जो कि दोनों में है, एक मतलब एक कॉर्ड इस तरीके से है जो कि दोनों सर्कल्स में कॉर्ड है, ठीक है। तो कॉन्सेंट्रिक मतलब इसका सेंटर सेम होगा, तो इसको पी क्यू मान लेते हैं, अंदर वाले के लिए ए बी मान लेते हैं। तो बताया क्या गया है, ठीक है, उस रेखा द्वारा वृत्त पर बनाई गई जीवाओं की लंबाई चार और सोलह है, मतलब जो ए बी की लंबाई है चार होगी तो पी क्यू की लंबाई जो है वो सोलह क्यू होगी। आपको क्या चाहिए, आपको त्रिज्याओं, दोनों वृत्त के त्रिज्याओं के वर्गों का अंतर चाहिए। तो देखिए समझिएगा, यहां से अगर मैं यहां से एक परपेंडिकुलर बना लूं, नब्बे डिग्री पे काटता है ये, नब्बे डिग्री पे काटने के साथ इसको बराबर हिस्सों में बांटता है, मतलब अगर ये m है तो एम बी बराबर दो होगा, क्योंकि ये अगर पूरा का पूरा ए एम है तो ये एम बी जो है उस होता है इसका आधा होता है। साथ में जो एम क्यू है, एम क्यू का वैल्यू सोलह का आधा मतलब आठ हो जाएगा। तो अगर ये कैपिटल आर रेडियस है तो ये स्मॉल are radius होगा। इसको अगर ओ ले लें तो यहां पर दो ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा होगा, एक ओ एम बी दूसरा ओ एम क्यू। दोनों ट्रायंगल में ओ एम का स्क्वायर कॉमन है पाइथागोरस थ्योरम से, तो छोटे ट्रायंगल में इसका वैल्यू हो जाएगा small r square minus two square, बड़े ट्रायंगल में इसका वैल्यू हो जाएगा capital R square minus of eight का स्क्वायर। तो आर का स्क्वायर माइनस दो स्मॉल are का स्क्वायर बराबर हो जाएगा आठ स्क्वायर माइनस टू स्क्वायर, जो कि हो जाएगा सिक्सटी फोर माइनस फोर मतलब सिक्सटी, मतलब कितना सिक्सटी। क्लियर है? अब देखिए आपसे कभी कभी ना एनुलर एरिया के बारे में सवाल पूछता है। अगर समझिएगा एनुलर एरिया, एनुलर एरिया का मतलब होता है इसके बीच का एरिया। सपोज करिए कि अगर देखिए इसका वैल्यू तो सिक्सटी आ गया, ठीक है, इसमें कोई कठिनाई नहीं है, आंसर सिक्सटी है। एन्युलर एरिया के ऊपर प्रश्न आ गया तो एन्युलर एरिया का मतलब होता है ये वाला एरिया, ये जो बीच का एरिया दिख रहा है इसके ऊपर भी प्रश्न आ सकता है। तो एन्युलर एरिया अगर आपको निकालने को बोले तो एक्चुअली आपको समझना होगा एन्युलर एरिया का मतलब होता है pi r square minus r square, क्योंकि भाई बाहर वाले का area pi capital R square होगा, अंदर वाले का स्मॉल पाई are square होगा। तो डायरेक्टली इसमें पाई मल्टीप्लाई कर दोगे तो सिक्सटी पाई वहां पे उत्तर होगा। क्लियर? चलिए, तो इस प्रश्न में नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है ओ जो है सेंटर ऑफ the circle है, यहां पर आपको एंगल क्यू आर निकालना है। बोला गया है क्यू पी पर आप यहां पर दो जब टेंजेंट बनाते हैं, यहां पर बाहर से एंगल जो बन रहा है वो चौंसठ डिग्री का बन रहा है। तो देखिए कभी भी आपको यहां पर इस तरीके का प्रश्न पूछा गया, समझिएगा बात को, बहुत सिंपल से मैं आपको बताऊंगा। अगर मैं यहां से दोनों पर एक रेडियस बना दूं तो नब्बे डिग्री नब्बे डिग्री पर बनता है। ये एंगल अगर ए ओ बी है, आपको ये बात पता है कि एंगल क्यू ओ आर जो है, क्यू ओ आर जो एंगल होता है ये एंगल ए ओ बी का आधा होता है। इसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया, क्योंकि ये पूरा का पूरा टेंजेंट, ये पूरा का पूरा टेंजेंट, तीसरा टेंजेंट यहां पर इस पे टी पॉइंट पर बना जो कि यहाँ क्यू और आर पे मिल रहा है, तो एंगल क्यू आर जो होता है ए ओ बी का आधा होता है, ये हमने देख लिया। और एंगल ए ओ बी निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। एंगल ए ओ बी क्या है, यह है एक सौ अस्सी degree minus of sixty four degree, क्योंकि यहां सिक्सटी फोर बना तो ये नाइंटी नाइंटी बनता है, तो एक क्वाड्रिलेटरल ओ ए पी बी में दो एंगल तो नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी डिग्री ये ले गए, तो जो एंगल ए ओ बी होगा वो होगा एक सौ अस्सी माइनस का सिक्सटी फोर डिग्री, मतलब कितना एक सौ सोलह डिग्री। एक सौ सोलह का आधा कर लीजिए तो कितना आएगा, अट्ठावन डिग्री आएगा।
ठीक है, तो बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। यहां तक क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, a circle is inscribed in a quadrilateral दिया हुआ है और बोल रहा है A B C D touching A B B C C D and D A at point P Q R S respectively, angle B नब्बे डिग्री है। तो यहाँ एंगल बी नब्बे डिग्री है, तो अगर यहाँ पर इस तरीके से हम एक सर्कल बनाए तो ये नब्बे डिग्री तो होगा एंगल बी पर, साथ में ये क्वाड्रिलेटरल है तो इस तरीके से हमने इस क्वाड्रिलेटरल को पूरा कर दिया, ए बी सी और डी। अब यहां पर दिया एडी की जो लंबाई है चौबीस है, ये चौबीस है एडी की लंबाई, साथ में एबी की जो लंबाई है ये है सत्ताईस। अच्छा ठीक है, एबी की लंबाई सत्ताईस है, थोड़ा सा डायग्राम जो है उस तरीके से होना चाहिए था कि ये ज्यादा लंबा दिखे। चलिए एनीवेज, एबी की लंबाई सत्ताईस है, एडी की लंबाई चौबीस है और साथ में डीआर की लंबाई दी हुई है आपको डीआर। चलिए पी क्यू आर एस कहां कहां पर है, पी यहां पर है, पी क्यू आर और एस यहां पर, इस तरीके से। डीआर की जो लंबाई है छह है, डीआर की लंबाई छह दी हुई है। आपको निकालना है सरकमफ्रेंस, तो कैसे निकालेंगे सरकमफ्रेंस को, चलिए आइए समझते हैं। यहां पर बात समझिएगा कि यहां पर अगर मैं इसको और इसको जोड़ दूं तो ये रेडियस होता है, ये भी रेडियस होता है, साथ में नब्बे डिग्री नब्बे डिग्री, मतलब ये भी रेडियस होगा और ये भी रेडियस होगा, ये स्क्वायर बन जाएगा एक तरीके से, क्योंकि भाई ये नब्बे ये नब्बे तो होता है, टेंजेंट पर रेडियस परपेंडिकुलर होता है, साथ में नब्बे डिग्री दिया है, तो अगर ये रेडियस साथ में एडजेसेंट एंगल्स दोनों के दोनों अगर रेडियस होगा, मतलब देखिए सबसे पहली बात, अगर ये नब्बे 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 हुआ तो चौथा एंगल भी नब्बे होगा, मतलब रेक्टेंगल तो कंफर्म है, साथ में ये दोनों रेडियस है, मतलब एडजेसेंट साइड भी इक्वल हो गया, तो ये रेक्टेंगल नहीं रहेगा, स्क्वायर बन गया, मतलब ये आर ये आर ये आर ये आर होगा। आपको क्या निकालना है, इसका परिधि निकालना है, मतलब आपको टू पाई are का वैल्यू निकालना है, कैसे भी आर निकालिए तो सब सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन। तो आप एक बात जानते हैं, एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बनते हैं, इसकी लंबाई छह है तो इसकी लंबाई भी छह होगी, और अगर इसकी लंबाई छह है तो बची हुई जो लंबाई यहां से यहां तक है यह अट्ठारह होगी। अब ए एस ए पी की जो लंबाई है, ए पी की लंबाई अगर ये अट्ठारह है तो अट्ठारह, सत्ताईस में से अट्ठारह माइनस करोगे तो ये अट्ठारह आ जाएगा, मतलब नीचे का जो वैल्यू है ये नौ होगा, मतलब रेडियस जो है वो नौ है, तो नौ इसमें डाल दीजिए, सरकमफ्रेंस आ जाएगा अट्ठारह पाई। बी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? A circle touches the side B C of triangle A B C. Circle touches a side B C of triangle A B C. A B and A C produced at E and F respectively. अच्छा, मतलब देखिए सर्कल जो है इस तरीके से बना है, A B C triangle है, B C side को टच करने के साथ A B और A C को टच करता है E और F पर, मतलब A B को प्रोड्यूस करने पर E और A C को प्रोड्यूस करने पर F point पर यह मीट करता है। इस तरीके से यहां पर एक सर्कल बना हुआ है। साथ में दिया हुआ है कि A B की लंबाई जो है दस है, A B की लंबाई जो है दस है, और ए सी की लंबाई जो है एट पॉइंट सिक्स है, ए सी की लंबाई है एट पॉइंट सिक्स, बी सी की जो लंबाई है है सिक्स पॉइंट फोर, बी सी की जो लंबाई है सिक्स पॉइंट फोर। आपको निकालना किसकी लंबाई है, आपको निकालना है बी ई की लंबाई, बी ई की लंबाई निकालनी एक्स। तो इसको मैं मान लेता हूं एक्स। देखिए सबसे पहली बात आप ये समझिएगा कि जितनी लंबाई ए ई की है उतनी लंबाई ए एफ की होगी, होगी कि नहीं होगी? जितनी लंबाई ए ई की है उतनी लंबाई ए एफ की होगी। सबसे पहली बात, अगर यहां से हम देखें इसको कि अगर ये लंबाई x है, इस पॉइंट को थोड़ी देर के लिए मैं d मान लेता हूं, तो जितना यहां बी ई होगा उतना बी डी होगा, मतलब बी डी की लंबाई भी x होगी। साथ में अगर बी डी की लंबाई x है तो सी डी की लंबाई हो जाएगी, ये वाली सी डी जो है इसकी लंबाई हो जाएगी six point four minus x, क्योंकि पूरा का पूरा सिक्स पॉइंट फोर था। और अगर ये six point four minus x है तो सी एफ का वैल्यू भी six point four minus x होगा। अब इस सर्कल पर पॉइंट ए से आपने दो टेंजेंट बनाए हैं, एक ए ई है दूसरा ए एफ है। जितना लंबाई ए एफ का होगा ए ई का होगा उतना लंबाई ए एफ का होगा। ए ई की लंबाई की बात करूं तो दस प्लस एक्स है, ए एफ की लंबाई की बात करूं तो eight point six plus six point four minus x है, मतलब eight point six plus six point four कितना हो गया, eight point six plus six point four minus का एक्स है। अब जब x की लंबाई निकालनी है तो x की लंबाई क्या हो जाएगी, आप समझिएगा यहां पर थोड़ा सा, अगर इस x को उठा के यहां ले आए तो टू एक्स बन जाएगा, मतलब कि हो जाएगा एट पॉइंट सिक्स और सिक्स पॉइंट फोर को जोड़ लीजिए, ठीक है, एट पॉइंट सिक्स और सिक्स पॉइंट फोर को जोड़ लीजिए, कितना आ जाएगा, ये बन जाएगा चौदह प्लस एक यानी कि पंद्रह, और ये दस यहां पर माइनस हो जाएगा, मतलब x की लंबाई हो जाएगी पांच बटा दो, पांच बटा दो यानी टू पॉइंट फाइव इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? शॉर्ट ट्रिक क्या है इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए शॉर्ट ट्रिक ये है, आप इसको समझिएगा कि यहां से जो ए ई है, चाहे आप ए ई की लंबाई की बात कर लीजिए, चाहे आप ए एफ की लंबाई की बात कर लीजिए, ये ट्रायंगल ए बी सी के पेरीमीटर का पेरीमीटर का आधा होता है। इस चीज को आप नोट बना लीजिएगा, चाहे आप ए ई की बात कर लीजिए चाहे ए एफ की बात कर लीजिए, ये ट्रायंगल ए बी सी के पेरीमीटर का आधा होता है। तो आप फटाफट क्या कर सकते थे, यहां पर दस दिया हुआ है ना, तो आप क्या करिए दस plus six point four plus eight point six कर लीजिए। एट पॉइंट सिक्स और इसको जोड़ने पर पंद्रह बनता है, प्लस दस मतलब कि पच्चीस। इस पच्चीस का जो आधा होगा ये होगा साढ़े बारह, ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो ए से लेकर ई तक की लंबाई भी ट्वेल्व पॉइंट फाइव होगी, ए से लेकर एफ तक की लंबाई भी ट्वेल्व पॉइंट फाइव होगी, दोनों के दोनों twelve point five twelve point five है। और अगर ये टेन है तो twelve point five minus ten करोगे तो इसकी लंबाई जो है ये टू पॉइंट फाइव हो जाएगी। यहां तक क्लियर है? इस तरीके से आप इसको फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, आपसे सी एफ पूछे तो twelve point five minus of four eight point six आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, ये अगेन आपके प्रीवियस ईयर सवाल है, यहां पर दिया हुआ है, in the given figure E and F are the centres of two identical circles, what is the ratio of area of triangle A O B to triangle C O D. तो यहां पर देखिए ये आइडेंटिकल सर्कल्स है, मतलब जितना रेडियस इसका उतना रेडियस इसका। आपसे पूछ रहा है ये जो ए ओ बी है ठीक है, और साथ में यहां पर नीचे सी ओ डी है। इन दोनों के एरिया का आपको यहां पर रेशियो निकालना है, ठीक है, इन दोनों के एरिया का आपको रेशियो निकालना है। कैसे निकलेगा देखिए, समझिएगा, यहां पर बहुत सिंपल तरीके से हम यहां पर इसको डिस्कस करेंगे। आप देखिए, क्योंकि आइडेंटिकल सर्कल्स है तो ये एक्चुअली इसके परपेंडिकुलर है, साथ में ये इसके परपेंडिकुलर होगा, मतलब ये इसके परपेंडिकुलर और ये इसके परपेंडिकुलर, ये दोनों भी परपेंडिकुलर होंगे, ठीक है। तो यहां से आपको समझना होगा कि एक रेक्टेंगल बन गया, मतलब जितनी लंबाई ए बी की है, अगर ए बी की लंबाई डिस्टेंस डी मान ले तो यहां से इसकी जो लंबाई है, इसको अगर पी क्यू मान लो तो पी क्यू की लंबाई भी डी ही होगी। यहां तक क्लियर है? ठीक, हम क्या करेंगे, कोशिश करेंगे कि ए बी और सी डी की लंबाई का रेशियो निकाल लें, उससे एरिया निकालना बहुत आसान होगा। अब थोड़ा सा इस फिगर पर ध्यान दीजिएगा, यहां से ए ई बी ट्रायंगल और पी ई डी ट्रायंगल, इन दोनों पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि ये नब्बे डिग्री है, नब्बे डिग्री है, साथ में वर्टिकली ऑपोजिट एंगल दोनों इक्वल हो गए और ये रेडियस ये रेडियस है, तो कॉन्ग्रुएंसी से ये सर्वांग सम हो जाएंगे, ठीक है। ए एस ए से सर्वांग सम हो गए, और अगर सर्वांग सम हो गए तो ए बी की लंबाई और डी पी की लंबाई दोनों के दोनों डी हो जाएगी। इसी प्रकार जो ए बी की लंबाई है, यहां से जो फिगर बनेगा, इन दोनों ट्रायंगल भी, ये दोनों ट्रायंगल भी कॉन्ग्रुएंट होंगे, तो जितनी लंबाई ए डी की उतनी लंबाई यहां पर सी डी की हो जाएगी। मतलब कि आप समझिए यहां से हुआ क्या, इस डिस्कशन में हमने ये देख लिया कि अगर ए डी की लंबाई डी है तो पूरे के पूरे सी डी की लंबाई D plus D plus D यानी थ्री डी है। मतलब कि अगर ए बी की लंबाई डी है तो पूरे के पूरे सी डी की लंबाई थ्री डी है। बात समझ में आ रहा है? एक अनुपात तीन में इसके साइड्स के रेशियो है। आपको तो एरिया का रेशियो पूछ रहा था, तो सबसे पहली बात भाई ये दोनों पैरेलल लाइंस है, अगर ये नब्बे था तो ये नब्बे था, मतलब यहां पर जो दोनों लाइन है ये पैरेलल है एक तरीके से। अगर ये पैरेलल है तो आपको समझना होगा ये कोण और ये कोण दोनों इक्वल होंगे, ठीक है, एकांतर कोण बराबर होता है आंतरिक एकांतर कोण, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। उसी प्रकार ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा, क्योंकि ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल ये तिर्यक का काम कर रहा है ए सी, और ये दोनों पैरेलल लाइन है, तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से एंगल ए बराबर सी, एंगल बी बराबर डी, दो कोण इक्वल हो गए, मतलब triangle similar, triangle A O B similar to triangle C O D. तो जब एरिया निकालना है इन दोनों का, यानी area of triangle A O B divided by area of triangle C O D, इन दोनों का जो एरिया होता है ये A B divided by C D का होल स्क्वायर होता है, मतलब एक बटे तीन का होल स्क्वायर, एक बटे तीन का होल स्क्वायर कितना होता है, एक बटा नाइन होता है, वन बाय नाइन होता है। तो बी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, पी की जो लंबाई है वो अट्ठारह है। पी क्या है भाई, यहां इस पॉइंट से सेंटर तक आपने जोड़ा है, इसके केंद्र तक आपने जोड़ा है ओ तक, जिसमें पी की लंबाई अट्ठारह दी हुई है, तो ये अट्ठारह हो जाएगा, करेक्ट। इसके बाद बोला गया है इस सर्कल की त्रिज्या जो है सात है, तो ये सेवन, ये भी सेवन होगा, ठीक है। और आपको बताना है टेंजेंट सीडी की लंबाई क्या है, सीडी की लंबाई, ठीक है। तो इसको समझते हैं। देखिए समझिएगा यहां पर कि ये जो बिंदु ई है ये इस बिंदु पर जाकर कट रहा है, मतलब कि एक्चुअली ये नब्बे डिग्री पर कटेगा। और आप कॉन्ग्रुएंसी से भी इसको प्रूव कर सकते हैं, या आप ऐसे भी देख सकते हैं सिमेट्रिक फिगर है ओपी के अबाउट, तो जो सीडी है ये बाइसेक्ट हो जाएगा यहां पर। मतलब अगर मैं सीई की वैल्यू निकाल लूं तो सीई का जो दुगना होगा वही सीडी का माप होगा, ठीक है। अब कैसे यहां पर कॉन्ग्रुएंसी यूज करें, देखिए समझिएगा, ये जो रेडियस है ये इस पे परपेंडिकुलर होता है नब्बे डिग्री पर, ये सात है और ये पूरा का पूरा पच्चीस है, पच्चीस है यहां से लेकर यहां तक का लेंथ। सात पच्चीस देखते साथ आपके दिमाग में स्ट्राइक हो रहा होगा सात चौबीस पच्चीस, जो कि ट्रिपलेट होता है। ट्रिग्नोमेट्री के पार्ट टू में हमने ट्रिपलेट के बारे में डिस्कशन किया। मतलब ये जो एसपी होगा इसका वैल्यू हो जाएगा चौबीस। अब यहां से दो ट्रायंगल बन रहे हैं, दोनों में एक एंगल नब्बे है तो दूसरा एंगल नब्बे, ये भी तो नब्बे होगा ना, अगर ये नब्बे है तो इस साइड वाला भी नब्बे होगा। तो चाहे पी ई ए मतलब पी ई सी ट्रायंगल की बात करें, तो चाहे पी ई सी ट्रायंगल की बात करें या ट्रायंगल पी ए ओ की बात करें, दोनों के दोनों यहां सिमिलर होंगे। और आप यहां पर सिमिलैरिटी लगाइए या टैन थीटा लगाइए, दोनों में टैन थीटा लगाने में ज्यादा अच्छे समझ में आता है। जैसे छोटे ट्रायंगल में टैन थीटा लगाओगे तो सीई डिवाइडेड बाय अट्ठारह आएगा, बड़े ट्रायंगल में टैन थीटा लगाओगे तो परपेंडिकुलर है सात, बेस है आपका अब चौबीस, तो सात डिवाइडेड बाय चौबीस आएगा। छह से काट लिया जाए तो चार है, ये तीन है, मतलब सीई का वैल्यू जो है वो थ्री फोर्थ है किसका, सात का। ध्यान दीजिएगा सीई है, और जैसे सिमेट्रिक फिगर बना तो सीई और ईडी बराबर होगा, पूरा का पूरा सीडी जो है वो सीई का दुगना होगा, तो सीडी जो है वो सीई का दुगना हो जाएगा। दुगना मतलब इसमें दो से गुना कर दीजिए, और दो से गुना करने पर यह दो इससे कटेगा, मतलब इक्कीस डिवाइडेड बाय टू मतलब कितना, टेन पॉइंट फाइव आएगा। टेन पॉइंट फाइव मतलब कि सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, ओ जो है सेंटर ऑफ the circle है, दो टेंजेंट बनाए गए पॉइंट बी से आउटसाइड the circle, जो कि सर्कल को ए डी पर मीट करते हैं, पॉइंट ए पर पॉइंट डी पर। साथ में दिया हुआ है ए एम का वैल्यू है फिफ्टीन और एम सी का वैल्यू यहां पर दिया हुआ है आपको बारह। ए बी का वैल्यू बताना है कि लंबाई क्या होगी टेंजेंट ए बी की। तो चलिए आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। क्या क्या चीजें दी हुई है कि ये बी ए और ए डी जो बी डी जो है टेंजेंट है, तो सबसे पहली बात तो ए बी जो होगा उसी की लंबाई बराबर बी डी की लंबाई हो जाएगी। साथ में ए एम की वैल्यू जो है, ए एम की वैल्यू पंद्रह है और ये जो एम सी ये जो छोटा सा पार्ट है इसका वैल्यू कितना है, बारह है। ठीक है, कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे देखिए समझिएगा आप। यहां से बी से जब आपने दो टेंजेंट बनाए तो यहां पर इस पॉइंट को बी ओ के अबाउट ये कॉन्ग्रुएंट होते हैं, मतलब कि यहां से चाहे आप ट्रायंगल ए ओ बी की बात करें चाहे डी ओ बी की बात करें, दोनों के दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हैं। आपको जो लंबाई दी है वो यहां पर इसकी लंबाई दी है ए एम और एम सी की, जो कि यहां पर पॉइंट सी से बना है।
तो सबसे पहली बात आप इस इस पॉइंट के अबाउट लगाएंगे tangent secant theorem. मतलब सी डी का जो स्क्वायर होगा, सी डी का जो स्क्वायर होगा वो होगा C M multiplied by C D का जो स्क्वायर होगा वो मल्टीप्लाई बाय सी डी का स्क्वायर हो जाएगा C M multiplied by A C C A, ठीक है। सी डी का स्क्वायर हो जाएगा C M multiplied by C A, ठीक है। तो सी एम का वैल्यू कितना है, सी एम का वैल्यू पूरा का पूरा हो जाएगा बारह प्लस पंद्रह मतलब सत्ताईस, और ये सी ए की लंबाई है, और एम सी की लंबाई बोल लीजिए या सी एम की लंबाई, बात एक ही है, बारह होगा और ये सत्ताईस हो जाएगा। तो यहां से आपके सी डी का वैल्यू आ जाएगा जो कि इसका स्क्वायर रूट है। देखिए स्क्वायर रूट निकालना बहुत आसान है, क्योंकि अगर मैं यहां से एक तीन यहां पर भेज दूं तो छत्तीस बन जाएगा और ये नौ बन जाएगा। ऐसा इसको शिफ्ट कर सकते हैं ना, एक तीन जो था सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, नौ इंटू तीन, एक तीन को यहां मल्टीप्लाई कर देते हैं तो छत्तीस भी परफेक्ट स्क्वायर, नौ भी परफेक्ट स्क्वायर, तो बन जाएगा छह इंटू तीन मतलब अट्ठारह, अट्ठारह। ये जो सी डी है इसकी लंबाई आ गई अट्ठारह। आपको किसकी लंबाई चाहिए, आपको चाहिए भाई इसकी लंबाई, पूरे के पूरे ए बी की लंबाई। कैसे निकालेंगे देखिए, अब थोड़ा सा हम पीछे चलते हैं और समझते हैं चीज की यहां हो क्या रहा है। बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। पहले हमने एक थ्योरम पढ़ा था, आपको याद होगा, internal angle bisector theorem. Triangles में जो थ्योरम वाला वीडियो था वहां सबसे पहला थ्योरम हमने जो डिस्कस किया था वो था इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। थोड़ा सा आप इस ट्रायंगल पे आइएगा, ट्रायंगल ए बी सी triangle को फोकस करिएगा, ए बी सी ट्रायंगल पे। अभी तक आप समझ ही चुके होंगे कि एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बनाते हैं, और जब आप इस एक्सटर्नल पॉइंट से सेंटर को जोड़ दो तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं। मतलब अगर यहां पर थीटा तो यहां पर भी थीटा। अब इस ट्रायंगल ए बी सी को थोड़ा सा गौर से देखिएगा, क्या मैं कह सकता हूं कि ये जो बी एम है, ये जो बी एम है ये ट्रायंगल एंगल ए बी सी का एंगल बाइसेक्टर है। बी एम जो होगा एंगल ए बी सी का एंगल बाइसेक्टर होगा। इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर के तहत जो ए बी होगा डिवाइडेड बाय जो बी सी होगा, यही A M divided by M C होगा। ए एम होगा यहां पर, A M divided by M C होगा, ठीक है। मतलब अगर यहां पंद्रह यहां पे बारह है तो ए बी और बी सी का भी यही रेशियो होगा। तो अगर आप देखें इसका रेशियो कितना बन रहा है तो आपका जवाब होगा ये पंद्रह डिवाइडेड बाय बारह। अगर इसको हम तीन से काट दें तो यहां पर आ जाएगा, तीन से काट दें तो यहां पर आ जाएगा पांच डिवाइडेड बाय चार। तो ये पांच अनुपात चार है। क्या है, पांच अनुपात चार है। मतलब यहां से यहां तक की लंबाई अगर पांच, तो यहां से यहां तक की लंबाई चार यूनिट। लेकिन स्टार्टिंग में मैंने आपको बात बताई कि ए बी बराबर बी डी है, तो ए बी की लंबाई अगर यहां से यहां तक पांच यूनिट है तो बी डी की लंबाई भी यहां से यहां तक जो है ये भी पांच यूनिट है, जिसमें से इस ए बी की लंबाई चार यूनिट है। मतलब ये जो अट्ठारह आपने अभी अभी निकाला, ये अट्ठारह बराबर एक यूनिट होगा। और अगर एक यूनिट बराबर अट्ठारह है तो ए बी पांच यूनिट है, पांच यूनिट बराबर हो जाएगा पांच इंटू अट्ठारह मतलब नब्बे, ninety. A is the correct answer. Clear, यहां तक बात समझ में आ गई?
तो अगला सवाल यहां पर है कॉमन टेंजेंट के ऊपर। कॉमन टेंजेंट यानी कि आपका उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं के ऊपर प्रश्न है। यहां पर दिया हुआ है what is the maximum number of common tangent which can be drawn for two non intersecting circles. Non intersecting circles का मतलब एक सर्कल यहां पर है और एक सर्कल यहां पर है, ऐसे कंडीशन में कितने आप यहां पर टेंजेंट बना सकते हैं? तो इसका जवाब है चार सर्कल बन सकते, चार कॉमन टेंजेंट बन सकते हैं, चार टेंजेंट बन सकते हैं सवाल है। तो यहां पर देखिए पहला टेंजेंट ऐसा बन सकता है, दूसरा टेंजेंट ऐसा बन सकता है, तीसरा टेंजेंट ऐसा बन सकता है और चौथा टेंजेंट ऐसा बन सकता है, ठीक है। तो ये जो बाहर वाले टेंजेंट है इसको हम कहते हैं direct common tangent, और अंदर वाले जो टेंजेंट है इसको हम कहते हैं transverse common tangent. तो पहले तो मैं ये इसके ऊपर थोड़ा सा आपको समझा देता हूं कॉमन टेंजेंट के ऊपर, और यही हमारे इस वीडियो का आखिरी पार्ट है, तो अच्छे से समझिएगा। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके लाइक से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम आपको और अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए चैनल को। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से देखिए कॉमन टेंजेंट यानी कि आप उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा लिखेंगे। तो देखिए यहां पर कंडीशन क्या है कि दो सर्कल होने, होने चाहिए और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो डी है। मतलब इन दोनों सर्कल्स का radius capital R small R है, मतलब त्रिज्याएं आर और आर है, कैपिटल आर स्मॉल are, यानी एक बड़ा सर्कल है एक छोटा सर्कल है। बड़े सर्कल की त्रिज्या कैपिटल आर, स्मॉल सर्कल की त्रिज्या स्मॉल are, ठीक। इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो डी है। अब यहां कंडीशन क्या क्या बन सकता है, अगर इन दोनों का जो अंतर है, त्रिज्याओं का अंतर डी से बड़ा हो गया तो फिगर ऐसा बनता है, यानी कि एक सर्कल के अंदर दूसरा सर्कल। ऐसे कंडीशन में एक भी कॉमन टेंजेंट नहीं होता, number of common tangent zero होते हैं, ठीक है। धीरे धीरे करके हम यहां पर डिस्टेंस को बढ़ाएंगे, तो डिस्टेंस थोड़ा सा बड़ा हो गया। डिस्टेंस यानी इन दोनों के सेंटर का दूरी, यानी पहला सेंटर दूसरा सेंटर, इन दोनों की जो दूरी है अगर ये capital R minus small R के बराबर हो गया तो एक सर्कल दूसरे सर्कल के अंदर तो होता है, लेकिन ये दोनों एक पॉइंट पर टच हो जाते हैं। ऐसे कंडीशन में एक कॉमन टेंजेंट बनता है। क्लियर। तीसरा कंडीशन जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में इसके बारे में कॉमन कॉर्ड्स का क्वेश्चन करवाया था, वहां मैंने आपको बताया था कि मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। तो यहां पर आप समझिएगा इस बात को कि जो distance between the centre D है ये आर माइनस are से तो बड़ा है, लेकिन आर प्लस are से छोटा है, मतलब दोनों के डिफरेंस से बड़ा और दोनों के सम से छोटा। ऐसे कंडीशन में इस तरीके का फिगर बनता है और एक कॉमन टेंजेंट ऐसा, दूसरा कॉमन टेंजेंट ऐसा, दो कॉमन टेंजेंट पॉसिबल है। अब डिस्टेंस को थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं और ये अगर r plus are के बराबर हो गया तो ऐसा फिगर बनेगा, capital R plus small R के बराबर डिस्टेंस हो गया तो ऐसा फिगर बनता है जिसमें एक कॉमन टेंजेंट ये, एक कॉमन टेंजेंट ये और तीसरा कॉमन टेंजेंट ऐसा बीच से निकल सकता है। तो ऐसे में थ्री कॉमन टेंजेंट बनते हैं। बात समझ में आ गई। अब आखिरी कंडीशन जो इस फिगर में दिया हुआ है नॉन इंटरसेक्टिंग सर्कल्स का। नॉन इंटरसेक्टिंग सर्कल्स में क्या होता है, जो दूरी है सेंटर की दूरी ए से लेकर बी तक की दूरी डी है, इसका रेडियस are है, इसका रेडियस स्मॉल are. जो डिस्टेंस डी है ये आर प्लस are से भी बड़ा हो गया, यानी इन दोनों के रेडियस को जोड़ लीजिए उससे भी बड़ा हो गया। ऐसे कंडीशन में चार टेंजेंट बनते हैं।
दो direct common tangent जो ब्लू कलर में है, दो transverse common tangent जो कि रेड कलर में है, ठीक है। अब देखिए इसमें और चीजें हमको समझनी है। पहले हम direct common tangent यानी प्रत्यक्ष उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा के बारे में बात कर लेते हैं। ये पी क्यू जो है इसको हम कहते हैं direct common tangent, प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा। इसकी जब लंबाई निकालनी है तो ये होता है भाई distance between the centre D square minus of bracket में are minus are का होल स्क्वायर, इसका स्क्वायर रूट ले लीजिए। तो distance between centre R minus R का होल स्क्वायर कर लीजिए, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा स्क्वायर में वही आपका P Q. Transverse common tangent का लेंथ क्या, तो यहां पर एक्स वाई और ए जेड दोनों के दोनों direct common tangent है, डिफरेंस बस इतना होता है, यहां डिस्टेंस बिटवीन the centres तो ठीक था, माइनस यहां आर प्लस are का होल स्क्वायर हो जाता है, आर प्लस are का होल स्क्वायर हो जाएगा, मतलब यहां पर सम ऑफ रेडियस हो जाता है, ठीक है। अब इस बात को समझिएगा, अगर इस बात को समझिएगा, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी सी बातें। अगर radius one equal to radius two हो गया, इस केस में जो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाता है, तो जो डिस्टेंस बिटवीन the centre है वही आपका transverse common tangent बन जाएगा, ठीक। दूसरी बात आप यहां से समझिएगा कि इस वाले कंडीशन में डिस्टेंस जो है, जब तीसरा वाला कंडीशन मतलब जहां पर तीन कॉमन टेंजेंट बन रहे थे, यहां पर एक्चुअली डी जो है equal to R plus R है। तो ऐसे कंडीशन में जब आप transverse common tangent की वैल्यू निकालेंगे तो वो क्या होगा, यहां से आपका आर प्लस are हो जाएगा, ये आर माइनस are होगा। ऐसे कंडीशन में जो डिस्टेंस होता है वो हो जाता है two R two square root of R R, मतलब यहां से यहां तक की जो लंबाई है ये हो जाएगा two square root of R into R, क्योंकि आर प्लस are का whole square minus R minus R का होल स्क्वायर होता है ऐसे कंडीशन में। तो इसकी जो लंबाई हो जाएगी four square root of four into R into R होगा, फोर तो बाहर आ जाएगा, two square root of R into R इसकी लंबाई हो जाएगी, ठीक है। तो विद इन सेकेंड्स आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन उसी कंडीशन में जब आप transverse common tangent की बात करेंगे तो उसकी लंबाई जीरो हो जाती है। आपने देखा डायग्राम कुछ इस तरीके से बन रहा है। तो transverse common tangent की बात करो तो एक पॉइंट है और इस पॉइंट की बात करें तो यहाँ आर प्लस are ये भी है, ये भी आर प्लस are है, तो जीरो हो जाएगा इसकी लंबाई, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में transverse common tangent की लंबाई जो है होती है वो जीरो होती है। transverse common tangent मतलब तिर्यक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा, ठीक है। चलिए आशा करता हूं यहां तक आपने चीजों को नोट डाउन किया होगा। अब कुछ सवाल देख लेते हैं इसके तहत। A and B are centers of two circles with radius eleven and six respectively. Common tangent touches this circle at point P and Q. If A B is equal to thirteen, then what is the length of P Q? ठीक है, तो इसकी रेडियस क्या है ग्यारह, इसका रेडियस क्या है छह है। ग्यारह और छह का डिफरेंस होता है पांच, ग्यारह छह का सम होता है सत्रह, इनके बीच की दूरी है तेरह जो कि इन दोनों के बीच में है। मतलब सर्कल का जो डायग्राम होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, क्योंकि डिस्टेंस बिटवीन the centre जो है दोनों रेडियस के डिफरेंस से बड़ा है, लेकिन दोनों रेडियस के सम से छोटा है। ऐसे कंडीशन में जो कॉमन टेंजेंट बनेगा वो एकमात्र common tangent direct common tangent होगा, और direct common tangent की लंबाई पीक्यू जो है, पीक्यू की जो लंबाई है, पीक्यू का वैल्यू हो जाता है, इसका सेंटर ए है, इसका सेंटर बी है, स्मॉल are जो है, कैपिटल आर जो है, इसका वैल्यू कैपिटल आर है ग्यारह, इसका वैल्यू स्मॉल are है, और डिस्टेंस बिटवीन the centre जो है ये आपका तेरह दिया हुआ है। ऐसे कंडीशन में जो पीक्यू है वो केवल direct common tangent बनेगा, ठीक है, यानी कि direct common tangent यानी बाहर वाला टेंजेंट, ठीक है। और इसको अगर हम यहां से सॉल्व करें तो d square minus of r minus r का होल स्क्वायर डायरेक्ट इसका वैल्यू होगा। तो डी स्क्वायर का मतलब तेरह का square minus of r minus r मतलब ग्यारह माइनस छह मतलब पांच का स्क्वायर, तो पांच बारह तेरह ट्रिपलेट होता है। तो तेरह अगर हाइपोटेन्यूज हो गया, एक साइड पांच हो गया, तो तीसरा साइड यहां पर बारह आएगा, तो बारह इसका आंसर हो जाएगा। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर हो गया। चलिए next question, radius of two circles are six and three, length of the transverse common tangent is eight, what is the distance between the centre. तो transverse common tangent की लंबाई आठ दी हुई है, ये होता है भाई डिस्टेंस बिटवीन the centre का square, d square minus of r minus r मतलब यहां से छह माइनस तीन का डिफरेंस, छह माइनस तीन का होल स्क्वायर। डायरेक्ट फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, तो इसको आप तुरंत आप फॉर्मूला लगा सकते हैं, क्योंकि आपके पास direct common tangent जो है उसकी लंबाई दी हुई थी, डिस्टेंस बिटवीन the centre निकालना है। अच्छा, transverse common tangent दिया हुआ है, इसको नोट डाउन करिएगा, transverse common tangent दिया तो यहाँ प्लस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर तिर्यक उभयनिष्ठ जो है, ये आपका तिर्यक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई आपको दी हुई है, ठीक है, transverse common tangent की लंबाई है आठ, तो ऐसे कंडीशन में आठ दिया तो d square minus r plus r होता है। तो अगर इसका स्क्वायर करें तो आठ का स्क्वायर होगा, ये बन जाएगा d square minus of nine का स्क्वायर, नाइन स्क्वायर इधर आएगा तो डी स्क्वायर हो जाएगा भाई sixty four plus eighty one, इन दोनों को जोड़ने पर आ रहा है वन फोर्टी फाइव, मतलब डी का वैल्यू हो जाएगा square root of one forty five, ठीक। चलिए, आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। हिंदी के हिंदी में थोड़ा सा यहां पर जो है टाइपिंग एरर है, ये उभयनिष्ठ जो है ये तिर्यक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा होगा, ठीक है। Radius of the two circles are three centimetre four centimetre, the distance between the centres is दस। अब यहां से आप देखिए इन दोनों को अगर मैं जोड़ भी लूं, तीन प्लस चार तो होता है सात, और डिस्टेंस बिटवीन सेंटर दिया हुआ दस, ये इससे बड़ा है, मतलब डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा।
ठीक है, इस तरीके का डायग्राम बनेगा। Distance between the centre ten है, इसका रेडियस है स्मॉल are जो कि है थ्री और इसका रेडियस है कैपिटल आर जो कि है फोर। इस तरीके का डायग्राम यहां पर बनेगा। What is the ratio of direct common tangent to the transverse common tangent, ये हमको फाइंड करना है। तो direct common tangent का जो फॉर्मूला होता है वो होता है दस का स्क्वायर डी स्क्वायर। देखिए फॉर्मूला क्या है, direct common tangent की लंबाई का और transverse common tangent की लंबाई का। इसका फॉर्मूला जो है वो होता है square root of D square minus R minus R का होल स्क्वायर अनुपात D square minus of R plus R का होल स्क्वायर, यही इसका फॉर्मूला होता है। तो डी मतलब दस का square minus R minus R मतलब यहां से चार माइनस तीन मतलब एक का स्क्वायर अनुपात दस का स्क्वायर, are plus are मतलब सात का स्क्वायर अंडर रूट, मतलब हंड्रेड माइनस वन करोगे तो नाइंटी नाइन का स्क्वायर रूट आएगा। अनुपात में यहां हंड्रेड माइनस फोर्टी नाइन करोगे तो फिफ्टी वन का स्क्वायर रूट आएगा। अब देखिए क्या यहां पर ऑप्शन सही है। देखिए रूट थ्री दोनों तरफ है, रूट थ्री इसमें भी है, रूट थ्री इसमें भी है, तो थर्टी थ्री आ जाएगा यहां पर और यहां पर सत्रह आ जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर। तो थर्टी थ्री अनुपात सत्रह रूट सत्रह जो है ये इसका सही उत्तर है। ये आपका प्रीवियस ईयर SSC CGL का सवाल है जो मैंने यहां पर आपको करवाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो आइडेंटिकल सर्कल्स है जिसके बीच दस सेंटीमीटर का है, रेडियस दस सेंटीमीटर है, length of direct common tangent छब्बीस है। What is the length of transverse common tangent? तो देखिए जब भी दो आइडेंटिकल सर्कल्स होते हैं तो कैपिटल आर बराबर स्मॉल are हो जाता है। तो जो length of direct common tangent है यही आपका डिस्टेंस बिटवीन सेंटर हो जाता है, मतलब डिस्टेंस बिटवीन सेंटर कुछ और नहीं है, direct common tangent की जो लंबाई है वही है, मतलब छब्बीस। तो अगर transverse common tangent की लंबाई निकालनी है, ये होती है D square minus of R plus R का होल स्क्वायर। इसको आप डायरेक्टली यूज करेंगे, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया जब आर और आर इक्वल हो गया, आइडेंटिकल सर्कल्स बन गए, तो जो direct common tangent की लंबाई है वही डिस्टेंस बिटवीन सेंटर हो जाता है। तो यहां से आप इसको लिख सकते हैं छब्बीस का स्क्वायर, are plus are मतलब ये भी दस वो भी दस, मतलब बीस का स्क्वायर का अंडर रूट, तो छब्बीस का स्क्वायर six seventy six minus बीस का स्क्वायर मतलब चार सौ का स्क्वायर रूट, तो ये हो जाएगा टू सेवेंटी सिक्स। कितना होगा? टू सेवेंटी सिक्स का स्क्वायर रूट। टू सेवेंटी सिक्स को अगर मैं तोड़ूं चार से तो चार में यहां चौबीस आएगा छह बार, फिर छत्तीस आएगा तो नौ बार जाएगा, तो सिक्सटी नाइन अंदर फंसा रहेगा लेकिन चार बाहर आ सकता है, तो two under root sixty nine इसका आंसर हो जाएगा। आशा करता हूं ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए एक आखिरी सवाल देखते हैं। यहाँ पर इस सवाल में दिया हुआ है दो सर्कल है, two circles touch each other at point X, मतलब एक सर्कल है जो कि एक दूसरे को एक्स पॉइंट पर टच करते हैं इस तरीके से, ये पॉइंट एक्स हो गया। फिर बोल रहा है common tangents touch them at two points Y and Z, तो देखिए कॉमन टेंजेंट है जो कि इसको वाई जेड पर टच करता है और ये वाला पॉइंट आपका एक्स दिया हुआ है। इसके बाद बोला गया है if another tangent passing through X cuts Y Z at X, तो एक और टेंजेंट है जो कि यहां से इस पॉइंट से जब बनाया जाता है एक्स पॉइंट से, तो वाई जेड को ए पर टच करता है इस तरीके से। सवाल में दिया हुआ है एक्स ए जो है ये कितना है, सिक्सटीन है, तो वाई जेड का वैल्यू आपको निकालना है। तो देखिए एक्स ए का वैल्यू अगर सिक्सटीन है, बात को थोड़ा समझिएगा कि ए एक्स जो है वो टेंजेंट है, कॉमन टेंजेंट है, मतलब इस सर्कल, बड़े सर्कल के लिए भी और छोटे सर्कल के लिए भी। अगर बड़े सर्कल के लिए टेंजेंट है तो ए एक्स का वैल्यू कितना होगा, तो यहां पर सिक्सटीन दिया हुआ है, साथ में ए वाई भी एक टेंजेंट है, मतलब एक्सटर्नल पॉइंट से आपने दो टेंजेंट बनाया है बड़े सर्कल पर, एक ए एक्स है दूसरा ए वाई है, तो ये भी सिक्सटीन होगा। साथ में अगर ये ए एक्स है तो ये वाला वैल्यू भी ए ए जेड जो है इसके बराबर होगा, मतलब ये भी सिक्सटीन है, क्योंकि एक्सटर्नल पॉइंट ए से आपने छोटे सर्कल पर एक टेंजेंट बनाया है, ए एक्स और ए जेड दोनों के दोनों इक्वल होते हैं। तो पूरा का पूरा वाई जेड आपसे पूछा जाए तो वाई जेड का वैल्यू जो होगा वो हो जाएगा सोलह प्लस सोलह, मतलब कितना, तो बत्तीस, थर्टी टू, ठीक है। इसमें एक स्टेप और आगे बढ़े तो यहां से आपको समझना होगा कि आपको मैंने एक बात बताया है कि कभी भी इस तरीके का फिगर बन जाए कि ये वाला लेंथ, ये वाला लेंथ, ये वाला लेंथ इक्वल है, तो आप यहां पर हमेशा एक सेमी सर्कल बना सकते हैं जिसमें ये सेंटर होगा, ये रेडियस होगा, और सेमी सर्कल पर हर एंगल नब्बे डिग्री का बनता है। मतलब अगर आप देखें इस फिगर को तो ए पॉइंट से ए वाई, ए जेड और ए एक्स सेम है। तो अगर मैं यहां से आपसे पूछूं कि इसका एंगल कितना है, एंगल वाई एक्स जेड के ऊपर अगर सवाल बन गया, ये हमेशा नब्बे डिग्री का होगा, क्योंकि आप अगर इसको सेमी सर्कल बना दे, वाई जेड को डायमीटर लेकर एक सर्कल बना ले सेमी सर्कल, तो यहां पर इससे पार होगा और सेमी सर्कल पर जो एंगल बनता है वो हमेशा नब्बे डिग्री का बनता है। क्लियर? चलिए अब इन्हीं कुछ बातों के साथ मैं यहां पर अब इस वीडियो को रोकता हूं। हमारा geometry जो है वो पूरी तरह से कंप्लीटेड है, ठीक है, सारी चीजें मैंने यहां पर कवर कराई है। बाकी कुछ क्वेश्चंस और जो वीकेंड में आपको प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड होगा उसमें मैं करवा दूंगा। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। geometry कंप्लीट होते के साथ अब कुछ नया टॉपिक मेंसुरेशन जो है वो हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, इस वीडियो में इतना ही।